आपको ये देखना है कि आपको लगता है कि शायद ये इससे कोई कुछ फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जो आपका स्टेटस है ना वो पूरी प्रोफाइल है आपकी, आपका पूरा व्यक्तित्व है, वो सब बता देगा आपका। आप vestige करते हैं नहीं करते किसको मालूम पड़ेगा जब तक आप vestige के प्रोडक्ट्स के स्टेटस नहीं लगाएंगे। एक दिन में सारे प्रोडक्ट मत लगाओ, रोज एक एक प्रोडक्ट लगाओ। मैं पर्सनली भी रोज कुछ ना कुछ प्रोडक्ट के फोटोज लगाता हूँ, कोई हर रोज एक प्रोडक्ट की फोटो लगाता हूँ, कभी कैल्शियम का स्टेटस लगा दिया। अब क्या हो रहा है ना, आप, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, पेप्सी या मैगी ये सब ब्रांड हमने सुने हुए हैं, आज भी हमारे घर में कोई रिलेटिव आता है तो हम कोल्ड ड्रिंक्स मंगाते हैं, घर में अगर भूख लग रही है तो हम मैगी भी खा लेते हैं। क्या रीजन है कि आज भी टीवी में मैगी की एड आती है, पेप्सी की एड आती है, क्यों आती है? क्या हम नहीं जानते नाम? जानते हैं, हम कई सदियों से सुने आ रहे हैं नाम, हम क्यों क्यों आज भी एड आती है? क्योंकि वो बार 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 हमारे को रिकॉल कराना चाहते हैं, भुलाने नहीं देना चाहते हमें उनका नाम। ऐसे ही जब हम vestige का स्टेटस लगाते हैं तो बहुत सारे लोग, अब आपको ये बात का डर होगा, अरे किसी को पता चल गया मैं vestige कर रहा हूं और वो फिर मेरे से फोन ना करे, फोन ना उठाए। ऐसा ऐसा कुछ नहीं होता। जब मैं उसको बोलूंगा मैंने एक अपॉर्चुनिटी है, वो आपके जो शब्द है वो पहले तो आपको बहुत चूज करने पड़ेंगे किन शब्दों का इस्तेमाल करके आप इनवाइट कर रहे हैं। दूसरा, आपको इस बात का डर है कि आप vestige का स्टेटस लगाओगे और जब आप फोन करोगे और बोलोगे मैं एक बिजनेस कर रहा हूँ तो वो ये सोचेगा कि वो vestige तो नहीं है, तो आपको इस बात का डर है कि मैं इसलिए ना लगाऊं क्योंकि वो मना कर देगा, तो ये आपकी बहुत बड़ी गलतफहमी है। मैं अगर एयर प्यूरिफायर का स्टेटस लगा रहा हूं, मैं वाटर प्यूरिफायर का स्टेटस लगा रहा हूं या मैं कैल्शियम का लगा रहा हूं, कल को अगर उनको वाटर प्यूरिफायर लेना हुआ, कल को अगर उन्हें कैल्शियम लेनी भी हुई, तो उनके दिमाग में रोज मैं vestige vestige रोज मैं वो प्रोडक्ट्स रिकॉल करा रहा हूं, हमेशा उनके दिमाग में आएगा अरे यार एक इंसान है जो कैल्शियम की बातें करता है। या उनके पास अगर कोई vestige लेकर भी आया, लेकर भी आया अगर उनके पास, तो शायद अगर वो मेरे को जानते होंगे तो मेरे को जरूर याद करेंगे, अरे एक लड़का है कुशाल, वो रोज vestige का स्टेटस, इससे पूछता हूँ कि vestige क्या है, ये लगाता है, इसको ज्यादा पता होगा। आप प्रोस्पेक्ट के पीछे भाग रहे हो, प्रोस्पेक्ट आपके पास अपने आप आएगा जब आप ये हरकतें करनी शुरू करोगे। ये एक्टिविटीज आपको करनी जरूरी है। फेसबुक, इंस्टा, कोई भी एक एक सोशल नेटवर्क वेबसाइट पकड़ लो, कुछ भी, चाहे आप यूट्यूब पकड़ लो, चाहे आप इंस्टाग्राम पकड़ लो, चाहे फेसबुक पकड़ लो, चाहे WhatsApp, एक में ऐसे माहिर हो जाओ, वहां पे आप अपने आप को पूरा का पूरा झोंक दो और वहां आपकी एक्टिविटीज दिखनी चाहिए रोज डेली, पता चलना चाहिए आप करते क्या हो। आप vestige करते हो तो दिखना चाहिए लोगों को कि vestige है क्या, किस तरीके से मैं vestige करता हूँ। प्राउड के साथ आपको फोटो डालनी है, डर के मत डालो, डर के मत करो बिजनेस। और डरना किस बात का है, हम किसी का गलत थोड़ी कर रहे हैं। स्टेटस लगाओ, शेयर करो, ऑफिस जाते हो, कहीं भी जाते हो, प्रोडक्ट ले रहे हो, दिखाओ।
है ना, बहुत सारी चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। अब अब हम बात करेंगे, जो आज हम बात करने वाले हैं, कि हम अपने कस्टमर को रिटेन कैसे करें, अपने कस्टमर को हम लॉयल कस्टमर में कैसे कन्वर्ट करें। और बहुत सारे लोग अगर, और हम जब हम डेमोन्स्ट्रेशन दिखा रहे हैं या मीटिंग्स दिखा रहे हैं तो उसमें हम और, और रिजल्ट्स कैसे लेकर आ सकते हैं, क्या ऐसा काम करें जिसकी वजह से हमारे रिजल्ट्स और थोड़े से और इंक्रीज हो जाए। सबसे पहली चीज मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जैसे कि आप जब मीटिंग देते हैं, किसी को भी प्रेजेंटेशन देते हैं, डेमोन्स्ट्रेशन आपने दिया, तो कई बार क्या होता है ना, घर पे आपने प्रेजेंटेशन दी तो बहुत सारे लोग आपको ऐसा बोलेंगे कि आप, हम आपको बताते हैं हमें क्या-क्या प्रोडक्ट्स चाहिए। तो अब आप क्या करते हो, उनको पीडीएफ वगैरह सेंड करते हो, शायद वो देखे या ना देखे, ठीक है। सबसे पहली चीज आपके पास ये होना चाहिए ऑर्डर फॉर्म। क्या ये आप लेकर घूमते हो अपने पास? अगर आप ये टूल्स, ये कंपनी ने इसलिए नहीं बना रखी आप वहां पे डीएलसीपी जाओ और वहां पे ऑर्डर करो, नहीं, ये आपके लिए है, ये ये आपको पता नहीं अभी तक, ये हमारे लिए बनाए हैं, डिस्ट्रीब्यूटर के लिए बनाए हैं, डिस्ट्रीब्यूटर ऑर्डर फॉर्म है ये, ये हमारे लिए बनाए गए हैं। और ये टूल्स अगर हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, नहीं रखेंगे अपने बैग में, क्योंकि हम, हम तो, हम क्या करते हैं, मीटिंग देने जाते हैं, एक पेन लेकर जाते हैं, क्योंकि हमें तो कॉलेज से आदत लगी हुई है, बैग में कुछ भर के लेकर जाना नहीं है, बस पेन लेकर जाना है। मीटिंग भी ऐसी दिखाते हैं, टूल्स बना रखे हैं कंपनी ने, तो हम यूज नहीं करते टूल्स का। ये टूल है आपका, आपने क्या करना है, ये एक ऑर्डर फॉर्म निकाल कर ये उनको दे आना है। अब क्या होगा, कस्टमर आप देखेगा यहाँ पे प्राइसिंग लिखी हुई है, बहुत सारे कस्टमर बोलेंगे अच्छा नोनी क्या होती है, उनको समझ नहीं आएगा इतने सारे प्रोडक्ट में। अब आपने साथ ही साथ अगला काम क्या करना है, जो आपने रखना है अपने साथ, अपने बैग में पांच तो आपको लेकर जानी है, ये इतनी होनी चाहिए पांच, ठीक है, पांच आपके पास होनी चाहिए एमओएम की किट, तीन चार आप रख सकते हो अपने साथ हेल्थ गाइड, अगर एग्री पे काम कर रहे हो तो एग्री का ये बुकलेट, और अगर किसी को बिजनेस प्लान की रुचि है तो दो तीन फाइल आप ये वाली बिजनेस प्लान की रख सकते हो। आपने करना क्या है अब, ये काम कैसे आएंगे अब आपके, आपने प्लान दिखाया, डेमो दिखाए, डेमो दिखाने के बाद आपने ये एक फाइल, ये एक कैटलॉग, पावर ऑफ कैटलॉग बता रहा हूं, ये कैटलॉग हो सकता है किसी को हिंदी पसंद हो पढ़ना, किसी को इंग्लिश पसंद हो, तो दोनों दो तीन ले सकते हो। मेरे पास हिंदी भी है और मेरे पास इंग्लिश भी है, ये हिंदी में है, तो ये आप उनको दे दो। इसमें प्राइसिंग नहीं लिखी हुई, कुछ नहीं लिखा हुआ इसमें, लेकिन इसको पढ़ने के बाद इसको पढ़ने के बाद वो डिसाइड कर लेंगे कि उन्हें क्या क्या प्रोडक्ट्स चाहिए। ये आपने उनको छोड़ दिया और प्राइसिंग के लिए ये आपने उनको दे दिया, ठीक है। और तो और साथ ही साथ एमओएम की भी कैटलॉग आपने उनको दे दी, एमओएम की भी कैटलॉग दे दी। हालांकि इसमें भी है एमओएम के प्रोडक्ट, लेकिन फिर भी ठीक है, कोई बात नहीं। ये तीन चीजें ये आपने उनको देकर आ जानी है, छोड़ देना है आपने उनको, देकर आ जाना है आपने। अगर आप चाहते हो कि आपके रिजल्ट्स और बेटर निकल आए, अब इससे क्या होगा, जब आपने डेमोन्स्ट्रेशन दिखाया, सब कुछ दिखाया, उनके माइंड में आ गया, वो प्रिपेयर्ड हो गए कि चलो एक आध दो चार प्रोडक्ट तो ले ही लेंगे। तो हो सकता है कि आपके निकलने के बाद जब आप घर जाएं तो वो भी अपना व्यस्त हो जाए, शायद दिमाग से निकल जाए, लेकिन ये जब उनके टेबल पे पड़ी रहेगी ना तो ये उठा के जरूर देखेंगे। ये जब रहेगी ना तो इसको रात को पढ़ेंगे एक बार, अच्छा अच्छा, ओ हो हो ये भी है, ओए हो ये तो बहुत अच्छे अच्छे शेड है, चलो ये वाले ट्राई करते हैं एक बार, ये वाला मंगा लेते हैं। मेंटली प्रिपेयर्ड हो चुके होंगे। अब आपके पास बहुत अच्छा, ये उनको उनके पास छोड़ना नहीं है हमेशा के लिए, 24 से 48 घंटे में उनके पास वापस आना है, क्योंकि ये बुकलेट चाहिए आपको फॉलो अप। मैम वो मैं बुकलेट ले देकर गया था आपको, मैं देकर गई थी, आपने वो प्रोडक्ट चूज कर लिए, फॉलो अप हो गया अपने आप, क्योंकि आप बुकलेट वापस मांगने आ रहे हो। उनको बोल दो कि मैं ये आपको बुकलेट देकर जा रही हूँ, या मैं आपको ये बुकलेट देकर जा रहा हूँ, आप चूज कर लेना, ये मैं आपसे बाद में ले लूंगा, बाद में ले लूंगा, ये बोलना, ये नहीं बोलना कल ले लूंगा, मैं आपसे बाद में ले लूंगा। और जब आप अगले दिन या दो दिन के अंदर 24 से 48 घंटे के अंदर आप उनके पास वापस आओ और आप बोलो कि आपने वो मेरे को ना वो बुकलेट चाहिए थी, एक्चुअली मेरे को ना और प्लान दिखाने थे। अब उनको तो नहीं पता कि आपके पास 5 5 6 6 है, वो तो आपने अपनी तैयारी के लिए रखने हैं ना, पर शर्मा शर्मी में उन्होंने कुछ चीज ले रखी है तो वापस तो देंगे ना। अब जब वो वापस दे रहे होंगे तब आपने उनसे पूछ लेना है, तो आपने वो ऑर्डर जो लेना था वो आपने चूज कर लिया, आपने क्या क्या लेना था। मैं आपको ऑर्डर फॉर्म देकर गया था तो उसमें आपने बताया था कि मुझे फ्लेक्स ऑयल तो चाहिए ही चाहिए, तो फ्लेक्स ऑयल के साथ मैं और क्या क्या, अगर कोई इंसान बोलता है मुझे फ्लेक्स ऑयल चाहिए तो आप उनको ये मत बोलो सर हाँ मिल जाएगी, मैं एक फ्लेक्स ऑयल ला दूंगा, नहीं, आप बोलो सर फ्लेक्स ऑयल चाहिए कितनी, 3 बॉटल दे दूं या 4 बॉटल दे दूं। अब आपने ऑप्शन ही ऐसा दे दिया 3 या 4, तो उसमें से वो बोलेगा नहीं नहीं 3 4 नहीं तो 2 तो दे ही दो या 1 तो दे ही दो। आप कहते हो सर 1 दूं या नहीं दूं, फ्लेक्स ऑयल दूं, 1 दूं, ऑप्शन दो, 2 दूं या 3 दूं, 4 दूं या 5 दूं, कितनी बॉटल दे दूं। ऐसे ऑप्शन में ऑप्शन क्लोज एंडेड क्वेश्चन उनसे पूछने आपने। ये कैटलॉग आपके लिए बहुत काम करेगी। जितने प्लान देकर आ रहे हो सब में कैटलॉग दे आओ, दिन में 5 प्लान दे रहे हो, 5 कैटलॉग बांटो, अगले दिन उन पांचों से अपना कैटलॉग ले लो, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि अगर एक इंसान ने एक प्रोडक्ट चूज किया है तो उससे 5 चूज कैसे कराने हैं, ठीक है। तो चलिए आज अब हम स्लाइड की तरफ आगे बढ़ते हैं।
सबसे पहले हम बात करेंगे कस्टमर एक्सपीरियंस की। आपके सामने एक फोटो है, यह है रिमोट। टीवी का जो रिमोट है इसमें बहुत सारे बटन हैं, बहुत सारे बटन। क्या कभी आपने कभी सोचा है इतने सारे बटन्स क्यों हैं? शायद आपके घर में भी बहुत ऐसा टीवी होगा जिसके पास बहुत सारे बटन्स होंगे और आपने कभी यूज भी नहीं किए होंगे, ऐसा है ना? लेकिन ये बटन बनाए क्यों गए हैं फिर, अगर ये हम यूज नहीं करते तो? लेकिन एक कस्टमर एक्सपीरियंस के लिए एक ऐसी कंपनी निकल के आई बाहर जिसने एक रिमोट बनाया अमेज़न प्राइम, जिसमें गिनती के वही बटन दिए जो उनके काम, जो उनको लगता है कि ये यूज होंगे ही होंगे। एक ये रिमोट है और एक ये रिमोट है, दोनों में फर्क ये है कि कस्टमर को जितनी रिक्वायरमेंट, जितनी उंगली जाती है उसकी उतने ही, उतने ही साइज का और उतने ही लिमिटेड बटन का रिमोट बनाया है। और यहाँ पर उन्होंने बनाया तो है, बटन काम तो होते होंगे, लेकिन हमारे यूज के नहीं है बहुत सारे बटन। ऐसे ही जब आप अपना प्लान देते हैं, मार्केटिंग प्लान देते हैं, डेमोन्स्ट्रेशन देते हैं, जो भी चीजें देते हैं, आपको ये देखना है कि आपके कस्टमर की नीड क्या है, कितनी नीड है, कौन से प्रोडक्ट की नीड है। ऐसा तो नहीं है उसको चाहिए ग्लूकोजामाइन, घुटनों की दर्द की प्रॉब्लम है और आप उसको अल्ट्रा स्वैब का डेमो दिखाने में ही व्यस्त हैं, वो सारी चीजें करने में ही व्यस्त हो रहे हैं आप। आपको ये जानना पड़ेगा और अपने प्लान को एक लिमिटेड टाइम के लिए आपको फ्रेमवर्क में डालना पड़ेगा कि मैं एक घंटा या 45 मिनट तक ही मैं अपने इस प्लान को पूरा कवर करूंगा। ऐसे नहीं कि आप कहीं बैठे तो वहां पे दो घंटे और तीन घंटे चले ही जा रहा है, प्लान चले जा रहा है। शुरू में तो बीस लोग आके बैठे थे, फिर धीरे धीरे गायब हो गए और दस लोग, आखिरी में पांच लोग बैठ गए। ट्रेनिंग है वो एक अलग बात है, लेकिन प्लान के समय आपको एक लिमिटेड रहना पड़ेगा। जैसे लिमिटेड रिमोट में एक लिमिटेड एक बटन आपके पास है, ऐसे ही आपको अपने कस्टमर को अगर अच्छा एक्सपीरियंस देना है तो आपको उसकी नीड पता होनी चाहिए। एग्जैक्टली आपको मालूम होना चाहिए कि उनके घर में कौन सी प्रॉब्लम है, कौन सी डिजीज है। सब कुछ मालूम होने के बाद आपको अपनी तैयारी उस तरीके से करनी है। अब यहाँ पर मुश्किल चीजों को बनाना आसान होता है, लेकिन आसान चीजों को बनाना मुश्किल होता है, क्योंकि वहां पर सबसे ज्यादा दिमाग लगता है। तो आसान चीजें हमें बनानी है और आसान चीजें बनाने में मुश्किल लगती है। आसान तरीके से प्लान दिखाना, आसान तरीके से जिससे डुप्लीकेशन हो जाए, आसान तरीके, सब कुछ आसान तरीके से करना, ज्यादा कॉम्प्लेक्स चीजों में नहीं घुसना। लोग पूछते हैं सर इनवाइट कैसे करूं? इनविटेशन कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है। अब किसी ने मेरे से पूछा था होम मीटिंग में इनवाइट कैसे करूं मैं, क्या बोलूं मैं उनको होम मीटिंग में? कुछ नहीं बोलना होम मीटिंग में, सिंपल ये बोलना है कि मैं तेरे घर आ रहा हूँ और रात को आठ बजे तू क्या कर रहा है।
वो बोलेगा आठ बजे मैं फ्री हूँ या कुछ भी कर रहा हूँ, तो यार मैं सोच रहा था तेरे घर आ जाऊँ और चाय भी पी लेंगे, काफ़ी दिन हो गए मिले नहीं, या हो सकता है कोई ऐसा दोस्त हो जिससे रोज मिलते हो, तो बोले आज यार तेरे घर बैठूंगा यार, बड़े दिन हो गए यार, बाहर घूम रहे थे, बाहर मिलते थे, आज तेरे घर पे मिलूंगा। अब घर जाओ उसके, अपने बैग में बैग लेकर जाओ अपने साथ पूरा डेमो का, लेकिन आपने उसको तो नहीं बताया ना कि आप क्या समझाने आ रहे हो, क्या बताने आ रहे हो। आप नॉर्मल जाओ, आप कैजुअल मिलने जाओ, कैजुअल बात करो, कैजुअल मिलने जाओ। वहां के एनवायरनमेंट को देखकर आपको लगे कि यहाँ मेरे को अपने बैग को खोलना चाहिए, या पहले आपको वहां पे हल्का सा एटमॉस्फेयर बनाना पड़ेगा, तब जाके आप अपने बिजनेस प्लान को वहां पर प्रेजेंट करो। उनकी फैमिली के साथ बुलाकर, उनके फादर को, मदर को वहां पे बैठाकर कि यार मैंने सोचा आया तो हुई, अब वो बैग लेकर जब आप जाओगे तो पूछ भी लेगा कि भाई ये क्यों लेकर आया। अरे वो यार ऐसी मैं एक जगह से जा रहा था, मैंने सोचा सात आठ बजे तेरे पास आनी है, तो मैं एक मीटिंग से आ रहा था, तो मैंने कहा तेरे से मिलता हुआ चलूं। अच्छा मीटिंग, कौन सी मीटिंग, कैसी मीटिंग? अरे अरे वो मैंने बिजनेस स्टार्ट किया है। अब आप बहुत सारी टेक्निक अपना सकते हो। थोड़ा सा होता है अरे मीटिंग छोड़ना, तू छोड़ छोड़, अरे नहीं नहीं बताना बताना बताना, अरे नहीं यार तू नहीं कर पाएगा यार छोड़, अरे भाई बता तो सही। अब यहाँ ये वाली टेक्निक भी आप अपना सकते हो। बहुत सारी चीजें होती है जिसपे आप खेल सकते हो। आपको ये देखना है कि वहां का एनवायरनमेंट कैसा है, क्या वहां पे शोर शराबा ज्यादा है, आपको ये भी देखना है। आपको ऐसी जगह मीटिंग नहीं देनी जहां पर आ, आ, बच्चे डिस्टर्ब कर रहे हैं, बहुत सारी चीजें। अगर वहां पे ये चीजें है तो वहां मत देना प्रेजेंटेशन, चाहे आप बैग लेकर गए हो या नहीं लेकर गए, आप लेकर गए हो तब भी, भी आपको कोई प्रेजेंटेशन वहां पे देने की जरूरत नहीं है। हर समय अपनी बिजनेस को पिच करना जरूरी नहीं कि आज मौका मिल गया तो आज तो मैं बस करके ही आऊंगा, नहीं। आपको देखना है, आपको समझना है कि कहाँ मैं कंफर्टेबल है सामने वाला इंसान और कहाँ सारी चीजें ये आपको देखनी है। आगे बढ़ते हैं। कस्टमर बिहेवियर को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये होता क्या है कस्टमर बिहेवियर? ये एक प्रोसेस होता है जहाँ पे कस्टमर चूज करता है, प्रोडक्ट को कंज्यूम करता है और प्रोडक्ट को डिस्पोज भी करता है, सर्विसेज को, और कस्टमर अपने मेंटलिटी से, अपने इमोशनल होकर अपने एक बिहेवियर रिस्पॉन्स आपको क्रिएट करके देता है। इतने बड़े ऑर्डर फॉर्म के अंदर हर प्रोडक्ट कस्टमर के हो सकता है उसकी नीड का हो या ना हो, लेकिन एक आध प्रोडक्ट जरूर उसकी नीड का निकलेगा। तो आपको देखना है सबसे पहले इस फॉर्म के अंदर उसकी नजर कहाँ जा रही है, वहीं पे फोकस करके आपको उसके इर्द गिर्द वाले प्रोडक्ट पे ही आपको ले जाना है उसको। हो सकता है कस्टमर आपको बोले कि अच्छा आपके पास आ, आ, फेस वॉश है क्या, तो फेस वॉश का मतलब एफएमसीजी पे ही आप उसको थोड़ा बहुत उसके आसपास ही उसको लगाओ। अगर उसके घर में नीड है, आपको पता है डिजीज है, हार्ट की प्रॉब्लम है, तो वहां पर फोकस ज्यादा करो, आप उसके डेमोन्स्ट्रेशन ज्यादा दिखाओ, हेल्थ सप्लीमेंट्स के ऊपर ज्यादा फोकस करो, राइट।
आगे बढ़ते हैं। हमें सही इंसान को चूज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। network marketing के अंदर ये बहुत सारे लोग गलती कर बैठते हैं, सही इंसान नहीं पता चलता। तो मेरे साथ भी कई बार ऐसा हुआ है, तो हम प्रेजेंटेशन जो हमें मिलता है हम उसी को दिखा देते हैं। तो आप किसी भी घर में जाएंगे तो आपको चार पांच तरीके के लोग मिलेंगे। पहला इंसान मिलेगा इनिशिएटर, जो कहेगा हाँ हाँ आप दिखाओ मीटिंग, हम आप शुरू करो, आप क्या लेकर आए हो, आप बताएं, आप शुरू करें। इस तरीके का एक इंसान मिलेगा जो इनिशिएट करता है मीटिंग को। दूसरा इंसान आपको मिलेगा जो इन्फ्लुएंसर होगा, जिसकी बात में पकड़ होगी, जो जो किसी को भी ना मतलब इन्फ्लुएंस कर देगा, अरे ये हाँ हाँ ये होता है ना, एक जैसे मोदी जी है, एक इन्फ्लुएंसर है, ऐसी आपके घर में भी कोई ना कोई इन्फ्लुएंसर होगा जो किसी भी बात पे वो मना लेता है घर में किसी को भी कि हाँ यार ये कुछ कह रहा है तो हो ही गई। एक मिलेगा डिसाइडर कि नहीं ये मैंने डिसाइड कर लिया है कि ये फ्लेक्स ऑयल लेना है तो लेना है मैंने जी, ये मैंने प्रोडक्ट लेना है तो ये डिसाइडर मिलेगा। फिर एक मिलेगा आपको बायर, जो खरीदने वाला इंसान होगा, जो डिसाइड कर चुका होगा, और फिर उसमें एक होगा कंज्यूमर। आपको ये देखना है, आपको इनमें से जो फोकस करना है वो आपको डिसाइडर पे फोकस करना है सबसे पहले कि डिसाइडिंग फैक्टर किसके हाथ में है, कौन सा ऐसा इंसान है जो डिसाइड करेगा। पूरी मीटिंग आपने दिखाई, सोच के देखो, आपने पूरी मीटिंग दिखाई, टाइम लगाया, सब कुछ लगाया, और उसके बाद आपको कोई क्या रिस्पॉन्स मिला कि आ, सोच के बताऊंगा, पूछ के बताऊंगा, मम्मी से पापा से, आप छोड़ जाओ अपना कैटलॉग, मैं कल बताता हूँ आपको। यानी कि आपने एक घंटा लगाया, आपने प्रोडक्ट डेमोन्स्ट्रेशन भी दिखाया, लेकिन ऐसे इंसान को जो डिसाइडर था ही नहीं, डिसाइडर तो उसके, क्योंकि डिसाइडर तो उसके फादर थे, तभी तो बोल रहा था मैं फादर से पूछ के बता, यानी कि वो हो सकता है या तो वो इनिशिएटर होता था या फिर वो शायद इन्फ्लुएंसर था। आप सामने वाले कस्टमर को दिखा रहे हो और आपके जाने के बाद वो सामने वाला इंसान जिसको आपने दिखाया है डेमोन्स्ट्रेशन या प्लान दिखाया है, वो सामने वाले इंसान को सुना रहा है, वो दिखा नहीं रहा, क्योंकि उसके बाद दिखाने के लिए कुछ है नहीं, और वो टूटी फूटी बता रहा है बातें। आपने एक घंटा लगाया, वो एक मिनट में बता रहा है। वहां पर जो कम्युनिकेशन गैप होता है उससे कभी भी कोई चीजें, मतलब ये सौ में से एक वाली बात है, तुक्का निकला है, कोई स्टार्ट कर ले बिजनेस कर ले, तो 99% तो आपको ना ही रिस्पॉन्स निकलना है, क्योंकि आपने राइट पर्सन को चूज ही नहीं किया प्रेजेंटेशन दिखाते समय। आपको अपने टाइम को अगर बचाना है और रिजल्ट को इफेक्टिव लेकर आना है तो आपको देखना है उस घर के अंदर चार लोग हैं, तीन लोग हैं, दो है, एक है, कोई भी है, क्या वो डिसाइडर है? डिसाइडर को पकड़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। डिसाइड जिसने कर लिया वो बाय कर लेगा, कंज्यूमर बन जाएगा। इन्फ्लुएंसर और डिसाइडर आपने देखना है कौन है, उनको बिठा लो सबसे पहले आगे। अपने दोस्त से भी पूछ सकते हो कि यार तेरे घर में जो भी आ, मतलब फैमिली है उसमें डिसीजन मेकिंग पावर किसके हाथ में रहती है, कि अगर कोई भी चीज चाहिए हो तो डिसीजन कौन लेता है। ऐसे बातों बातों में आप पता लगा सकते हो और उनको बिठाओ सामने। और उस समय आपका दोस्त इंपॉर्टेंट नहीं है, उस समय उसके फादर इंपॉर्टेंट है जिनको आपने समझाना है। उनके सामने आप डेमोन्स्ट्रेशन दिखाओ या प्लान दिखाओ।
राइट। तो राइट पर्सन आपको चूज करना बहुत ज्यादा जरूरी है। कस्टमर की लाइफ टाइम वैल्यू को कैसे वो करे, कैसे कस्टमर को हम, कस्टमर के, के क्या क्या प्रोसेस होते हैं। सबसे पहले जब आप किसी भी घर पे जाएंगे, डिसाइडर मिल गया आपको, बायर हो जाएगा, उसके बाद वो कस्टमर बन जाएगा। कस्टमर बनने के बाद उसका जो नेक्स्ट लेवल रहता है, धीरे धीरे वो इंसान जो कस्टमर होता है वो रिपीट कस्टमर में कन्वर्ट होता है। आपने दिसंबर के महीने में बहुत अच्छा बिजनेस किया, बहुत अच्छे पीवी निकाले, लेकिन कस्टमर तो बना लिया, क्या आपको इस बात की श्योरिटी है कि वो एक रिपीट कस्टमर बनेगा? रिपीट कस्टमर से बनता है लॉयल कस्टमर, लॉयल कस्टमर से बनता है अगला प्रमोटर। जब वो लॉयल कस्टमर बन जाएगा तब वो आपकी बातों को, तब वो आपके प्रोडक्ट्स को, आपके बिजनेस को प्रमोट करना शुरू करेगा। लेकिन आप क्या चाहते हो? आप चाहते हो कि कस्टमर बन जाए और सीधा प्रमोटर बन जाए। सीधा इसको मैं बिजनेस प्लान बताऊं या इससे बोलूं कि आप मेरा, मेरे प्रोडक्ट के बारे में आगे बताना शुरू करें। नहीं, कस्टमर और प्रमोटर में दो प्रोसेस छुपे छुपे हुए हैं, जिसमें एक रिपीट कस्टमर है और एक लॉयल कस्टमर है। अगर किसी को प्रमोटर बनाना है, सबसे पहले उसको लॉयल कस्टमर बनाओ। प्रमोटर के बाद वो बनता है एडवोकेट। यानी कि एडवोकेट ऐसे लोग जो आपने देखा होगा बिल्कुल भक्त होते हैं, इन द सेंस आप कहें कि एकदम मैं तो भाई यही मिटना, यही जीना, यही प्रोडक्ट लूंगा, कुछ भी हो जाए, कोई भी आ जाए, कुछ भी हो, ये बन चुका है एडवोकेट। ये जहां जाएगा इस प्रोडक्ट के बारे में बताएगा, जिस जो मिला उसको ये प्रोडक्ट बताएगा और कोई प्रोडक्ट बताएगा ही नहीं। यानी प्रमोटर से भी पक्का नेक्स्ट लेवल आगे एडवोकेट, उस लेवल पे ले जाने के लिए इन पांच प्रोसेस से आपको गुजरना पड़ेगा। अपने कस्टमर को इस पांच लेवल पे लेकर आना पड़ेगा आपको। अब ये लेकर कैसे आएंगे, क्या तरीके हैं जिससे हम इसको लेकर आए? इसके लिए आपको बनानी पड़ेगी लॉयल्टी। लॉयल कस्टमर बनाने के लिए लॉयल्टी बनानी पड़ेगी। अब लॉयल्टी हम क्रिएट कैसे करें? लॉयल्टी क्रिएट करने के लिए, लॉयल्टी क्या चीज़ है? एक इमोशन है, एक आपस में रिलेशनशिप है, एक बॉन्ड है। लेकिन सेटिस्फेक्शन और लॉयल्टी में दोनों में फ़र्क होता है। बहुत सारे लोग बोलते हैं आ, हम सेटिस्फाइड हैं इस ब्रांड से, इस कंपनी से। देखो सेटिस्फेक्शन जो है ना, सेटिस्फाइड कस्टमर कभी भी ब्रांड चेंज कर सकता है, लेकिन लॉयल कस्टमर ब्रांड चेंज नहीं करेगा। लॉयल कस्टमर छोड़ के नहीं जाएगा, लेकिन सेटिस्फाइड कस्टमर जा सकता है। आपको सेटिस्फाइड कस्टमर पैदा नहीं करने, लॉयल करने। कैसे होगा आगे बात करते हैं। एक लॉयल कस्टमर आपका अनपेड सेल्स प्रमोटर या बिजनेस डेवलपर की तरह काम करता है। लॉयल कस्टमर, क्योंकि वो प्रमोटर बन जाता है अगले नेक्स्ट स्टेप पे, तो वो बिना तनख्वाह के, बिना पैसे लिए, उसको आप बिजनेस प्लान ना भी बताएं, उसके बाद भी वो प्रमोटर बन जाएगा, बिजनेस डेवलपर बन जाएगा, उसकी तरह काम करने लगेगा, आपको अपने आप नई नई लीड्स लाकर देना शुरू कर देगा, अपने आप रेफरेंस देना शुरू कर देगा। तो focus on loyal, creating loyal customers. और लॉयल कस्टमर बनता है ट्रस्ट से।
ट्रस्ट से। और ट्रस्ट के होते हैं फाइव आवर्स। पहला आर आपको देखना है रेटिंग, दूसरा आर रिव्यू. आपको अपने कस्टमर से रेटिंग लेनी है, रिव्यू लेना है, बताऊंगा कैसे होगा। आपको फिर देखना है कितना रिपीट ऑर्डर वो दे रहा है, repurchase कर रहा है कि नहीं कर रहा, कितना कर रहा है, हर महीने कर रहा है या उसी डेट पे कर रहा है, कंसिस्टेंसी ले रहा है कि नहीं ले रहा, रेफरेंस कितने दे रहा है और रिटेंशन कितनी है उसकी। क्या वो एक महीने लेता है, तीन महीने छोड़ देता है, फिर दो महीने लेता है, फिर छोड़ देता है, क्या ऐसा है? क्या एक महीने लिया उसके बाद कभी भी नहीं लिया, क्या ऐसा है? ये सारे ये फाइव आर पे आपको काम करना है। अगर आपको ट्रस्ट जीतना है तभी आपका रेवेन्यू बढ़ेगा, तभी आपका कस्टमर लॉयल कस्टमर बनेगा और फिर प्रमोटर बनेगा, राइट। आगे बढ़ते हैं, नीचे एक बहुत अच्छी लाइन लिखी हुई है, trust take years to build, seconds to break and forever to repair. आपके कस्टमर का ट्रस्ट इस बात से भी टूट सकता है कि आपने लिपस्टिक दी वो तो भाई टूटी हुई निकली, आपने फ्लेक्स ऑयल दिया वो तो थोड़ा सा जमा हुआ निकला, आपने एक प्रोडक्ट दिया था उसकी डिब्बी टूटी हुई निकली। अब आपको पता है आपका कस्टमर, एक कस्टमर आपको बहुत पैसा कमा के दे सकता है, लेकिन अगर आपको उसका ट्रस्ट जीतना है तो आपसे उसको बहस नहीं करनी, आपको उसको सर्विस देनी है। सेल्स आफ्टर सर्विस, सेल कर दी, अब आफ्टर सेल सर्विस देनी है आपने, ये इंपॉर्टेंट है। किसी भी इंसान को जोड़ना इंपॉर्टेंट नहीं है, उसको प्रोडक्ट देना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है कि प्रोडक्ट देने के बाद आप उसकी कितनी केयर करते हैं, उसके बारे में कितना सोचते हैं, उससे कितना फीडबैक लेते हैं, उससे कितनी बार मिलते हैं, क्या बातें करते हैं, कितना बॉन्ड बनाते हैं, रिलेशन कैसे डेवलप करते हैं, मेंटेन करते हैं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब मेरे पास कोई ऐसा कस्टमर बाय चांस ऐसा मिल जाए जो मेरी सर्विस से सेटिस्फाइड नहीं है, तो मैं ये नहीं सोचता कि वो गया अब मेरे किसी काम का नहीं है, चलो अब तो गया, मैंने उससे मीठी मीठी बातें कर ली, चलो सॉरी सर मैं नहीं कर पाऊंगा, मैं देखता हूँ, मैं बताता हूँ, और उसके बाद मैंने कोई ध्यान नहीं दिया। नहीं, मैं कोशिश करता हूँ अगर उसको कुछ चीज टूटी हुई गलती से मिल गई या कुछ भी ऐसा हो, क्या है वो जानबूझ के बोल रहा हूँ, तो मैं अपनी तरफ से उनको एक नया, उनको फ्लेक्स ऑयल हो गया कुछ भी मैं उनको दे देता हूँ। सोच के देखो आप, ऐसे ही ट्रस्ट बढ़ेगा। आपको पैसे तो खर्च करने पड़ेंगे, अगर ऐसा बाय चांस की बात है, अगर आपको ट्रस्ट गेन करना है तो आपको सर्विस अच्छी देनी पड़ेगी। मैं आपको बता रहा हूँ, सर्विस पे आपको पकड़ बनानी पड़ेगी। कैसे मेंटेन करना है कस्टमर से रिलेशनशिप, आगे भी बात करेंगे। लॉयल्टी आपको तीन चीजें देगी। जैसी आपने लॉयल्टी क्रिएट कर दी, आपको ब्रांड अवेयरनेस मिलेगी। vestige की ब्रांड अवेयरनेस ऑलरेडी है, आपकी अपनी ब्रांड अवेयरनेस, आपके बारे में लोग आप जानने लगेंगे, ज्यादा से ज्यादा लोग आपको प्रमोट करने लगेंगे, आपकी सर्विस की तारीफ करेंगे। vestige की सर्विस की बाद में करेंगे, पहले आपकी सर्विस की तारीफ करेंगे। कस्टमर के साथ एंगेजमेंट बहुत ज्यादा बना रहेगा आपका, क्योंकि कस्टमर इज किंग, ये बात मान लो आप, ठीक है। और आपको लीड और प्रोस्पेक्ट जनरेशन मिलेगी लॉयल्टी अगर क्रिएट हो गई तो।
और loyal customer always build reference. अब रेफरेंस मांगने के तरीके हैं, आपको आने चाहिए। कोई भी कस्टमर आपको लगता है जो आपकी सर्विस से बहुत सेटिस्फाइड है, उसको अच्छा लगा, आपने सिर्फ एक काम करना है, आपने उनसे रेफरेंस मांगना है। और रेफरेंस मांगना है एक तरीके से, आपने सिर्फ ये बोलना है, जब आपने सारा फीडबैक ले लिया, सब कुछ ले लिया, आपने सिर्फ इतना बोलना है, सर मुझे सिर्फ एक, एक रेफरेंस दे दीजिए, बस एक मांगना है। आपने ये नहीं बोलना सर मुझे ना कुछ रेफरेंस दे दीजिए, कुछ में कोई क-, काम नहीं करता, लोगों को लगता है आलस आता है, उन्हें लगता है यार कुछ पता नहीं, कंफ्यूज हो जाते हैं, कुछ में उनको दिमाग में नाम भी नहीं आते इतने। जैसे आप बोलते हो एक रेफरेंस चाहिए, जैसे आपके दिमाग में एक आया तो आप सोच के देखो, मैं आपसे भी पूछता हूँ एक रेफरेंस चाहिए, और जैसी एक रेफरेंस आप दोगे ना, आप उस इंसान का दोगे जो सबसे ज्यादा आपके ऊपर ट्रस्ट करता है। यानी कि अगर आपने बोल दिया कि मेरा एक, मेरे एक बहुत अच्छे मित्र हैं जो आपके पास आएंगे, आपको कुछ बताएंगे, तो आप उनकी बात को समझना और वो आपको कुछ समझाएंगे, बहुत अच्छे प्रोडक्ट्स हैं उनके। अगर वो एक रेफरेंस देंगे ना, वो हंड्रेड परसेंट आपसे वो प्रोडक्ट लेंगे ही लेंगे जिसके पास वो भेज रहे हैं, क्योंकि आपने एक रेफरेंस मांगा है। एक रेफरेंस के दिमाग में हमेशा उनके दिमाग में या तो किसी रिलेटिव का नाम देंगे या किसी ऐसे बहुत अच्छे दोस्त का नाम देंगे या कोई भी ऐसा इंसान होगा जो उनके बहुत करीब होगा और बहुत ज्यादा ट्रस्ट फैक्टर होगा। आप जब एक रेफरेंस मांगते हैं, एक एक से ही आप बहुत सारे रेफरेंस क्रिएट कर लेंगे। एक रेफरेंस सोच के देखो, आपने जिनको कस्टमर बनाया था वो लॉयल कस्टमर बन गया, अब आपने उनको एक रेफरेंस मांगा, जब उन्होंने एक रेफरेंस दिया, जब इनको भी आप कस्टमर अच्छा बना लोगे, आप इनसे भी एक रेफरेंस बना, सोच के देखो बिना प्लान दिखाए आप लोगों तक पहुंच रहे हो और आप एक कंज्यूमर बेस बना रहे हो, ऐसा कंज्यूमर बेस जो कभी हिलेगा नहीं। और जिनसे पहली बार क-, आपने रेफरेंस मांगा था उनसे एक और मांग लो। जैसे धीरे धीरे एक एक दो दो करके रेफरेंस आने लगे, अब वो टाइम आ गया जब आपको पता लग गया कि अब ये बन गए प्रमोटर। अब वो समय आ गया कि जहां पर आप उनको तरीके से बोल सकते हो कि सर आपके ना अकाउंट में या आपके vestige ऐप में मैं आपको डाउनलोड करके दिखाता हूँ, आपके तो सर अकाउंट में चार सौ रुपये आ रखे हैं। अरे चार सौ रुपये ये कैसे आ गए? अरे सर आपने तो रेफरेंस दिया था ना, उसके चार सौ रुपये पड़े हुए। अच्छा रेफरेंस देने से पैसे आते हैं? सर आपको मालूम क्या है सर, आप चाहते हो चार सौ रुपये चार हजार रुपये में कन्वर्ट हो जाए? हाँ यार बिल्कुल चाहता हूँ मैं, बताओ। सर आपको मुझे ना दस रेफरेंस और देने पड़ेंगे। अच्छा आ जाएंगे लगभग? सर मैं कोशिश करूंगा, आप मुझे देते हैं तो वो प्लान के हिसाब से आपको कैलकुलेट करना है कितने में क्या है, वो सब बताना है उन्हें कि सर अगर आप मुझे बीस रेफरेंस देते हैं या दस रेफरेंस देते हैं तो आपके पास अगली तारीख को दस महीने इसी वॉलेट के अंदर आपके पास, आपके पास कम से कम दो हजार तीन हजार रुपये होंगे। जैसे ही वो धीरे धीरे आने लगे, आप वहां भी पिच कर सकते हो बिजनेस प्लान, या फिर आपको देखना एक्साइटमेंट लेवल क्या है कस-, कस्टमर का उस समय, जो लॉयल कस्टमर है क्या वो प्रमोटर बनने लायक बन गया है, आपको ये देखना है उस समय, तब आप उसको बिजनेस प्लान पिच करो। जब उनके अकाउंट में दो तीन हजार रुपये आए, अब आप उन्हें बोलो कि सर आप चाहते हो पार्ट टाइम में ये बीस तीस हजार रुपये भी महीना आ जाए तो कैसा रहेगा? सर हमारी कंपनी के अंदर, हमारी टीम में, हमारे ग्रुप में, हमारी ऑर्गेनाइजेशन में ऐसे ऐसे लोग, अच्छा ये आपको देखना है सामने वाला क्या है, लॉयर है, इंजीनियर है, डॉक्टर है, जो भी है। सर अगर वो डॉक्टर है, सर हमारे यहाँ पे कंपनी के अंदर बहुत सारे ऐसे ऐसे डॉक्टर्स हैं जो पार्ट टाइम में बहुत अच्छा अर्न कर रहे हैं सर, तीस तीस चालीस चालीस पचास पचास हजार रुपये महीना कमा रहे हैं, अपने करंट प्रोफेशन को डिस्टर्ब करे। अगर कोई स्टूडेंट है, ऐसे ऐसे स्टूडेंट है जो अट्ठारह अट्ठारह साल इक्कीस इक्कीस साल की उम्र में बहुत अच्छा पैसा कमा, दिखा दो टेस्टिमनी, वहां से वो आपका बन जाएगा प्रमोटर, डिस्ट्रीब्यूटर, वहां से मिलेगा आपको असली। अब वो लॉयल कस्टमर भी है और वो एक डिस्ट्रीब्यूटर भी है। यहां से आप पकड़ पाएंगे अपनी टीम में एक ऐसे लीडर बना पाएंगे। अब ये सीखने की चाहत भी है इसके अंदर, ये जल्दी सीखेगा भी और जल्दी बढ़ेगा भी। ये वो लोग नहीं है जिनको आप पकड़ पकड़ के सिखा रहे हो, पकड़ पकड़ के ट्रेनिंग में बुला रहे हो, पकड़ पकड़ के सब कुछ करा रहे हो। नहीं, अब ये ये इनर, ये इंस्पिरेशन है, ये मोटिवेशन नहीं है। Motivation come from outside in, inspiration come from inside out. ये वो इंसान है जो अंदर से इंस्पायर है, ये करना चाहता है अब कुछ। मैंने फिर बोला था हर इंसान काम करने वाला नहीं मिलेगा, कंज्यूमर तो बहुत मिल जाएंगे लेकिन डिस्ट्रीब्यूटर कम मिलेंगे। तो फोकस करो कंज्यूमर, वहीं से ही डिस्ट्रीब्यूटर निकालना शुरू करो धीरे धीरे। कस्टमर जब तक आपका है, जब तक आप कस्टमर के हैं, याद रखना। एक बार सेल करने से, एक बार किसी भी इंसान को ज्वाइन कराने से और उसको प्रोडक्ट देने से जीत मत समझना इस बात को। जीत तो तब होगी जब वो रेगुलर आपका प्रमोटर बनेगा, जब वो रेगुलर लॉयल कस्टमर रहेगा, तब तक रहेगा, क्योंकि जब तक आप कस्टमर के रहोगे तभी तक कस्टमर आपका रहेगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है। लोग पूछते हैं रिलेशनशिप और सेलिंग में क्या डिफरेंस है, क्या क्या इन इनका आपस में कुछ है, रिलेशनशिप में को आगे रखूं या सेलिंग को आगे रखूं, किसको रखूं? तो मैं कहता हूं relationship is 80% and 20% is selling. किसी भी इंसान को जब आप मिल रहे हो ना, तो उसको हमेशा फ्रिक्वेंटली मिलते रहो आप। मैंने अगर किसी भी इंसान को प्रोडक्ट दिए तो ऐसा नहीं कि मैं एक महीने बाद उसके पास जा रहा हूं और सीधा प्रोडक्ट की बात कर रहा हूं, नहीं, मैं उस एक महीने के दौरान, जैसी आज मैंने अगर किसी इंसान से मिला और उसको मैंने प्रोडक्ट दिए तो मुझे पता है अगले महीने repurchase करेंगे, तो ऐसे नहीं कि सीधा repurchase वाले दिन पे ही मैं पहुंच जाऊं एक महीने बाद। उससे पहले तीन चार बार मैं उनसे मिलूंगा और बिजनेस की कोई बात नहीं करूंगा, कोई भी बात नहीं करूंगा, सिर्फ फीडबैक लूंगा और इधर उधर की बात करूंगा, उनसे रिलेशन बनाऊंगा। उसके बाद यानी कि four time give and one time ask, four time give your time, give your value, give your सब कुछ करने के बाद एक बार, चार बार मिलने के बाद एक बार आप उनसे मांगे, अब मांगे आप उनसे ऑर्डर।
रिलेशन डेवलप करें आप, लॉयल्टी बनाएं अपने कस्टमर के साथ, उनसे बार बार फ्रिक्वेंटली मिलना पड़ेगा। चाय पीने के बहाने जा सकते हैं, हेल्प करने के बहाने जा सकते हैं, इधर उधर की बात करें साथ में। ऐसा नहीं, बहुत सारे लोगों को मैं देखता हूँ जब भी मिलते हैं किसी से सिर्फ वही बात करने शुरू कर देते हैं। बहुत सारे लोग इस बात से पक जाते हैं कि यार जब भी आता है ये वही बातें करता रहता है, हमेशा अपनी कंपनी की बात करेगा, अपने प्रोडक्ट की बात करेगा। तो बहुत सारे लोग ना आपसे कटना शुरू हो जाते हैं। आप इन्वॉल्व होना शुरू करो लोगों के साथ, उनको ये मत दिखाओ कि मैं सिर्फ तू मेरे लिए ना बिजनेस के लिए ही बना है, नहीं, मैं सब कुछ हूँ भाई, मैं दोस्त भी हूँ, मैं बिजनेसमैन भी हूँ, मैं कंसल्टेंट भी हूँ, मैं सब हूँ, लेकिन मेरे रोल्स अलग अलग है। जब भी मैं आता हूँ हमेशा सिर्फ बेचने के लिए नहीं आता, ऐसा उसको फील मत कराओ, वरना वो ये वो वन टाइम सेल है आपकी हमेशा, फिर वो समझ लो वो वन टाइम सेल है। अगर आप चाहते हो लॉन्ग टर्म में बना रहे, आपको उसके साथ रिलेशनशिप मेंटेन करके रखना पड़ेगा। फीडबैक फॉर्म सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जिससे आपका कस्टमर लॉयल कस्टमर बनेगा और आपको हर टाइम टाइम पे आपको पता चल जाएगा कि ये मेरा लॉयल कस्टमर बन सकता है, ये मेरे को repurchase देगा नहीं देगा। ये है फीडबैक फॉर्म, ये पा, आपके पास होना चाहिए। इस, आ, अगर आपके पास नहीं है तो मैं ये आपको दे दूंगा, बनाकर दे दूंगा, क्योंकि मैं अभी इसको डिज़ाइन कर रहा हूँ, क्योंकि ये चीज़ भी मैंने अभी एनालिसिस करनी शुरू करी है। तो इसमें आ, मेरी उम्मीद है कि इसमें आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अगर आप, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है वन टाइम परचेज तो हो जाती है, लेकिन बार बार परचेज होना में आपको पता नहीं चलता कि दिक्कत क्या है, क्यों नहीं ले रहे हो। उसके पीछे बहुत बड़ा रीज़न होता है फीडबैक फॉर्म, जो कि हमें आज तक पता चलता ही नहीं है। Anything which you can not measure you can not improve. कोई भी चीज़ जब तक आप उसको नाप नहीं सकते, आप उसको मेजर नहीं कर सकते, आप उसको इम्प्रूव कर ही नहीं सकते। फीडबैक, इंपॉर्टेंस ऑफ फीडबैक, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है? पहला, फीडबैक इंप्रूव करता है आपके प्रोडक्ट और सर्विस। हम हमारे पास प्रोडक्ट है जो कंपनी से मिल रहे हैं, लेकिन हम कस्टमर को दे रहे हैं सर्विस और प्रोडक्ट्स। इससे हमें इंप्रूवमेंट, हमें पता चलता रहेगा कि हम हमारे हमारे अंदर क्या कमी थी या हमारे प्रोडक्ट्स में कहाँ पे है जहाँ पे हमें इंप्रूव करना है एक लेवल पे। दूसरा, मेजर कस्टमर सेटिस्फेक्शन। कस्टमर कितना सेटिस्फाइड है वो फॉर्म के अंदर एक स्केल होता है, उस पर आपको नंबरिंग वो जो देगा उससे आपको पता चल जाएगा ये सेटिस्फाइड कस्टमर है या लॉयल कस्टमर बनेगा, वो नंबरिंग से पता चल जाएगा आपको। दूसरा, इससे पता चलता है कि आप कस्टमर की फीडबैक को यानी ओपिनियन को आप वैल्यू करते हैं, आप मानते हैं, उसको सम्मान देते हैं, आप उसकी इज्जत करते हैं, उसका मतलब उसको उनको ऐसा लगता है, ठीक है, ऐसा फील होता है। आपके पास भी कोई आता है और फॉर्म कोई बहुत बड़ा बड़ा फॉर्म नहीं चाहिए कि ऐसे दस सवाल पड़े हुए, नहीं, छोटा सा फॉर्म होगा, तीन चार चीजें होंगी, बहुत ईजी टू मार्क होगा, खत्म, ठीक है। दूसरा, चौथा पॉइंट, इंप्रूव कस्टमर रिटेंशन।
फीडबैक फॉर्म से आपके कस्टमर की रिटेंशन होती है, आपके साथ बना रहता है लंबे समय तक और नए कस्टमर को भी हेल्प करता है एक्वायर करने में। क्यों? क्योंकि फीडबैक फॉर्म में आप पूछते हैं क्या आप हमारे प्रोडक्ट्स के बारे में या हमारी अपॉर्चुनिटी के बारे में आप किसी को रेफर करना चाहेंगे, नीचे नाम लिखा होगा या कुछ जो भी होगा, फ़ोन नंबर वगैरह जो भी आप कॉलम बनाते हैं, वहाँ पे आपको नए कस्टमर मिल सकते हैं सिर्फ फीडबैक फॉर्म से, अगर अच्छा है तो, क्योंकि आज तक पूछा नहीं था तो आज तक मिला नहीं था, right. Trust takes years to, ये बात कर ली हमने, राइट। फीडबैक फॉर्म, ये स्केल है, दस के नंबरिंग की स्केल होगी, ये मैं फॉर्म आपको गूगल फॉर्म का बनाकर दे दूंगा। उसके अंदर अगर कस्टमर आपको छः रेटिंग देता है या छः से नीचे देता है तो उनको बोलते हैं डिट्रैक्टर्स। ये वो लोग हैं जो आपके प्रोडक्ट्स के बारे में, कंपनी के बारे में, आपके बारे में अच्छाई नहीं बुराई करेंगे। वो आपको हमेशा जिससे भी मिलेंगे तो बोलेंगे बेकार है, मत लेना, या ऐसा कुछ नेगेटिव रिस्पॉन्स देंगे। यानी कि कहने का मतलब ये है, अगर कोई कस्टमर सात या आठ रेटिंग देता है, इसका मतलब वो पैसिव यानी कि न्यूट्रल है, ना वो बुराई करेगा ना वो अच्छाई करेगा। कोई उससे पूछेगा कि कैसे प्रोडक्ट होएगा, हाँ ठीक है, बस इससे ज्यादा वो कुछ बोलेगा नहीं। लेकिन जो नौ और दस की रेटिंग देता है, ये आपके प्रमोटर बन सकते हैं। ये वो लोग हैं जिन जिनसे जो कोई पूछेगा वो कहेंगे अरे वाह कमाल के प्रोडक्ट है। जैसे अभी हमारे सर हमारे बीच में आए थे, सोलंकी सर, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से बताया, वो हमारे प्रमोटर हैं, क्योंकि उनकी रेटिंग अगर आप उनसे पूछो तो वो बोलेंगे कि मेरे को बहुत अच्छा रिजल्ट मिला, मेरे को, मैंने खुद यूज़ किया, मेरे फैमिली में यूज़ कर रहे हैं लोग, मेरे कस्टमर यूज़ कर रहे हैं। तो ये फीडबैक फॉर्म आपको क्रिएट करने हैं। एक चीज़ है जिसको बोलते हैं अप सेलिंग प्रोडक्ट, यानी कि आ, कोई इंसान अगर आपसे मांगता है फ्लेक्स ऑयल और आप चाहते हो कि मैं उसका सौ पीवी कराऊं या साठ पीवी कराऊं, ये तो सत्रह पीवी का ही ऑर्डर है, कैसे कराऊं? अगर आप चाहते हैं कि सौ पीवी और साठ पीवी हो जाए, अपने कस्टमर को स्टोर ले जाना शुरू कर दो। आप घर से ऑर्डर मत लो और कोशिश करो उस स्टोर में ले जाने की जहां पे बेस्ट डील हो। यस, जिस स्टोर में बेस्ट डील हो कोशिश करनी है वहां पे। अगर आपके इलाके में बेस्ट डील नहीं है कोई बात नहीं, आप vestige के स्टोर ले जाओ। कोशिश हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी ये रहेगी कि हम ऐसे स्टोर में लेकर जाए जहां पे बेस्ट डील हो, क्योंकि जब कस्टमर ऐसे स्टोर में जाता है जहां पर वेराइटीज ऑफ प्रोडक्ट होते हैं, वो लेने एक जाता है पर लेकर दस आता है, या चार लेकर आता है, पांच लेकर आता है, छह लेकर आता है, क्योंकि वहां पर वो अकेला नहीं होता, वहां अपने साथ वो बहुत सारे कस्टमर को देखता है, वहां से और उसका ट्रस्ट बढ़ जाता है। जब वो स्टोर देखता है, स्टोर की डेकोरेशन को देखता है या स्टोर की तरीके को देखता है, जो भी वहां का एम्बियंस होता है उसको देखकर उसको विश्वास सा हो जाता है कि नहीं यार ये एक अच्छी कंपनी होगी, ये कॉर्पोरेट है, यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, स्टाफ काम कर रहा है, सब कुछ है, तो उसका एक अलग इम्पैक्ट पड़ता है। आपने ऑर्डर लेने आए थे आप एक, लेकर चले गए चार। बेस्ट डील की इंपॉर्टेंस आप सभी को बताना चाहूंगा, शायद अभी हमारे बीच में जो पार्टिसिपेंट अवेलेबल है शायद नब्बे परसेंट लोगों को ये बात मालूम नहीं होगी।
अगर आप बेस्ट डील पे काम करें, मैं आपको सच बता रहा हूँ, पिछली बार आप, आपने, मैंने आपको एक चीज़ बताई कि डेमोन्स्ट्रेशन बहुत अच्छी चीज़ है, आपको रिजल्ट मिले। अब मैं दूसरी चीज़ आपको बता रहा हूँ जिसका नाम है बेस्ट डील। ये बहुत बड़ी रेवोल्यूशन है। आपकी नज़र में ये पीवी बहुत छोटे हैं, मैं मानता हूँ ये पीवी बहुत, आपको लग रहा होगा कि मैं नहीं इसमें तो क्या मजा आएगा, पॉइंट्स में पीवी है और मतलब इतने की सेल कराओ तो इससे अच्छा तो vestige में करा लो। vestige में कराओ, मना नहीं है, लेकिन vestige के साथ में बेस्ट डील को ऐड करो। और सबसे अच्छा टाइम अगर आप बेस्ट डील के अंदर Purchasing करना चाहते हो या अपने कंज्यूमर की कराना चाहते हो, तो एक डेट ऐसी है जहां पे आपको आ, सिर्फ एक डेट पूरे महीने के अंदर एक डेट ऐसी आती है जहां पर आपको डबल पीवी मिलेगा बेस्ट डील में, वो है ग्यारह तारीख। हर महीने की ग्यारह तारीख को बेस्ट डील के अंदर डबल पीवी आता है, जिसको बोलते हैं वीबीडी डे मनाया जाता है। आपको पता नहीं होगा ये बात का, मुझे भी आज से पहले पता नहीं था, लेकिन जैस जब से मुझे मालूम पड़ा है तो बेस्ट डील के मेरे टीम में बहुत सारे लोग हैं जो बेस्ट डील के प्रोडक्ट खरीदते थे, लेकिन अब वो ग्यारह तारीख को Purchasing करते हैं क्योंकि डबल पीवी मिलता है। इससे आपको ठीक है लेवल अप होगा, अच्छी बात है। ये उन लोगों के लिए फायदा है जिनको, जो प्रमोटर्स हैं, जो हमारे डिस्ट्रीब्यूटर हैं, उनके लिए तो ऑब्वियसली बहुत फायदा है। तो आपकी टीम में जितने भी बेस्ट डील के लोग हैं जो सामान खरीदते हैं, वो ग्यारह तारीख को खरीदें। ग्यारह तारीख को आपको डबल पीवी मिलेंगे। और अगर आप कंसिस्टेंसी लेते हैं vestige की, vestige की कंसिस्टेंसी के साथ आप कोशिश करें कि घर में बेस्ट डील की भी कंसिस्टेंसी लें। इसलिए नहीं कि उसमें पीवी कम है, इसलिए क्योंकि वो आपकी रिक्वायरमेंट है और आप करेंगे तो आपकी टीम भी करेगी। बड़ी कंसिस्टेंसी ले, मैं ये नहीं कह रहा कि हर इंसान पैंतीस सौ वाली कंसिस्टेंसी ले, दो हजार वाली भी कंसिस्टेंसी आप ले सकते हैं कि दो हजार रुपए का सामान अगर आप तीन महीने लगातार लेते हैं तो चौथे महीने जाके आपको हजार रुपए का सामान मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट। और तीन साढ़े तीन हजार रुपए का सामान छह महीने लगातार लेने के बाद साढ़े तीन हजार का सातवें महीने फ्री मिलेगा। क्या आपको मालूम है ये बात? आप vestige का लेते हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन आज के बाद से आप बेस्ट डील के भी कंसिस्टेंसी लेनी शुरू कीजिए। और सबसे बेस्ट टाइम है ग्यारह तारीख को लें तो बहुत अच्छा है, डबल पीवी आपको मिलेगा। तो अपने कस्टमर को आपको क्या करना है, आज के बाद से कोशिश ये करनी है कि उनको घर से लेकर आपको जो भी नियरेस्ट स्टोर होगा बेस्ट डील का वहां पे ले जाना है और वहां से शॉपिंग करानी है आपने। दूसरा, ट्रायल मोड मार्केटिंग, ये भी बहुत अच्छी मार्केटिंग होती है। बहुत सारे कस्टमर बोलते हैं यार टाइम नहीं है, मैं बेस्ट डील बेस्ट डील मैं स्टोर जा नहीं पाऊंगा, मेरा जॉब का बहुत बिजी शेड्यूल रहता है, नहीं है मेरे पास टाइम। अब क्या करें जी, ऑर्डर भी नहीं, आपने ऑर्डर फॉर्म दिया, ऑर्डर फॉर्म ले लिया, दो दिन हो गए, दो दिन बाद आए, कैटलॉग ली, बोला अरे यार समझ नहीं आया क्या लूँ क्या नहीं, मतलब नहीं ले रहा, इंटरेस्टेड नहीं है। हाँ ऐसे भी कस्टमर मिलेंगे, हर इंसान थोड़ी ना आपका कस्टमर बन जाएगा। दस को प्लान दिखा रहे हो दस के दस। जब भी, भी कोई ऐसा इंसान मिले जो इंटरेस्टेड है ही नहीं या जो ऑर्डर दे ही नहीं रहा, तो मैं क्या करता हूँ वहां पे, मैं कोशिश ये करता हूँ कि मैं अपनी तरफ से एक ट्रायल मोड पे जाता हूँ, जहाँ पे मैं उनको फ्री में अगले दिन या उस दिन अगर मैं आया हूँ और मुझे पता है कि ये नहीं लेंगे, ये मना कर रहे हैं, तो मैं अपने साथ राइस ब्रान ऑयल, जिस प्रोडक्ट में मेरे को बहुत ज़्यादा विश्वास है, जो मुझे लगता है ये इजीली कंज्यूम कर लेगा, सप्लीमेंट्स मत देना, इजीली लोग विश्वास नहीं करते, अब क्योंकि मैं फ्री में देने जा रहा हूँ ये प्रोडक्ट फ्री में, तो फ्री की चीज़ ऐसी दो वो जो यूज़ कर ले, तो मैं या तो टी दे देता हूँ, या मैं सोप दे देता हूँ, या फिर मैं उनको राइस ब्रान देता हूँ कि सर आप ये यूज़ करें, मेरी तरफ से आपको ये गिफ्ट है, मेरी तरफ से। हमारा एक ऑफर चला था, तो ये उसमें हाँ, आप जब आप repurchase करते हैं, आठ सौ रुपये की repurchase करके आपको एक दो सोप मिलते होंगे या एक सोप मिलता होगा, सोलह सौ की Purchasing पे आता है repurchase ऑफर आता है। इस repurchase ऑफर को आप यूज करो, अच्छी बात है, अगर नहीं यूज कर रहे तो इसको ट्रायल मोड मार्केटिंग में डाल दो, अपने कस्टमर को दे दो फ्री में कि सर ये आप यूज कर लो, मेरी तरफ से गिफ्ट है, हमें एक ऑफर आया हुआ था, आज ऑफर चल रहा था तो ये मुझे गिफ्ट मिला, मैंने सोचा सर आपसे शेयर कर लेता हूँ, मेरी तरफ से आपको गिफ्ट। अब एक्सपेक्ट मत करना कि वो पैसे देगा आपको। बहुत सारे कस्टमर होंगे जिनके अंदर होती है थोड़ी बहुत शर्म, नब्बे परसेंट लोग आपको पैसे दे देंगे, अगर आपने दे दिया यूज करके अच्छा लगेगा तो दे देंगे, कोई कोई उस टाइम भी दे देगा, कोई कोई बाद में भी दे देगा आपको। नंबर आप शेयर कर लेना उनसे, सर आपका नंबर मैं सेव कर, नंबर सेव कब करना है, शेयर कब करना है, जब आप मीटिंग दे रहे होगे, क्योंकि जरूरी नहीं हर इंसान को आप उन्हीं को मीटिंग दे रहे हो जो आपके डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में। कई बार डाउनलाइन की भी मीटिंग करने के लिए आपको जाना पड़ता है, तो उनका कॉन्टैक्ट नंबर आप अपने फोन में सेव करा दो और खुद भी सेव कर लो, करवाओ उनके फोन में और नाम के साथ कराओ ताकि उन्हें याद रहे, रिमाइंड ना कराना पड़े सर मैं आया था याद करो दो दिन पहले या एक दिन पहले। तो नाम से लिखवाया, सेव कराया, आपने भी सेव किया। तो कई बार लोग क्या करते हैं, बाद में अच्छा लगता है तो वो पेटीएम वगैरह वो चीजें कर देते हैं। यहाँ ये जो प्रोडक्ट ट्रायल मोड मार्केटिंग है ना, ये बहुत काम आती है। कई बार आप फ्री में प्रोडक्ट देकर कस्टमर को अपना बना सकते हो। वो एक प्रोडक्ट के बाद हो सकता है आपको repurchase ऑर्डर दे दे, लेकिन ये रिस्क वाला गेम है, हो सकता है वो मान भी जाए, हो सकता है नहीं भी माने, लेकिन कई बार ये काम कर जाता है। तो ये तब इस्तेमाल करना है जब कस्टमर पे आपने सारे हाथ पैर लगा दिए और वो आपके साथ जुड़ने के लिए तैयार, वो मान नहीं रहा कि यार मेरे को प्रोडक्ट वोडक्ट लेना है, तब आप ये वाला काम कर सकते हैं। फ्री की चीज़ कोई मना नहीं करेगा, फ्री के नाम पे कोई भी सब कुछ ले लेता है। तो फ्री में जब आपको देना ही है तो अपने बजट के हिसाब से राइस ब्रांड भी दे सकते हो, क्योंकि मतलब मैं तो दे ही देता हूँ, आप भी दे, मतलब मेरे को ऐसा लगता है कि राइस ब्रांड एक ऐसा प्रोडक्ट है जो उनको अच्छा ही लगेगा, बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि हमारा vestige के अंदर अगर टर्नओवर देखा जाए तो राइस ब्रांड एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसका सबसे सबसे अच्छा टर्नओवर है। तो उससे पता चलता है कि इसकी जो खपत है बहुत ज़्यादा है हमारे पूरे एंटायर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, लोगों को बहुत अच्छा लग रहा है, इसलिए इसकी एक्सेप्टेंस ज़्यादा है। सोप भी दे सकते हैं, जो आपको अच्छा लगा वो आप दे सकते हैं। तीसरा जो मार्केटिंग है वो है नीश प्रोडक्ट मार्केटिंग। ये वो प्रोडक्ट होते हैं जो ना मार्केट में इजीली अवेलेबल होते नहीं है, कुछ अनोखे से प्रोडक्ट होते हैं। जैसे कि एक आया नेजो फिल्टर।
ये प्रोडक्ट के बारे में आप उन्हें बताएँ। अगर ये बाहर देखो, साबुन और ये सारी चीजें शायद वो बाहर से ले भी ले, कि नेजो फिल्टर अभी तक तो मार्केट में इतना ज्यादा आया नहीं है, इसको आप प्रमोट कर सकते हो। इसको कहते हैं नीश प्रोडक्ट मार्केटिंग। ये मैक ड्राइव नैनो एनर्जाइजर, बाकी में मैंने एक वीडियो देखी थी जिसमें एक लेडी कार चला रही थी, तो उन्होंने बोला मैंने इसको यूज करा, उनकी जो कार की जो माइलेज थी वो लगभग 18 किलोमीटर की, की एवरेज देती थी पर लीटर के हिसाब से। और जब से इन्होंने Mac drive nano energizer use किया है, मैं भी अब यूज करने लगा हूँ, अब जाके इनकी जो एवरेज निकल के आई, मैं खुद शॉक हो गया, वो निकल के आई 24 किलोमीटर पर लीटर। सोच के देखें आप, 18 से 24। और जब आप अगर खुद यूज करेंगे और आप खुद यूज करके आपको जब विश्वास आएगा और जब आप किसी कस्टमर को बताएंगे, तो I think कि हर कस्टमर चाहता है कि जब वो बाइक चला रहा है या जो गाड़ी चला रहा है उसका इंजन ऑयल बहुत अच्छे से प्रोटेक्टेड रहे, अच्छी माइलेज दे, एवरेज दे, हर कोई चाहता है। तो ये प्रोडक्ट पे आप काम कर सकते हो। जैसे मैंने बोला था एक सेक्टर पकड़ लो, तो ये वो सेक्टर है, इसमें पीवीज भी अच्छे हैं और प्राइसिंग भी इसकी ठीक ठाक है, तो इस प्रोडक्ट के साथ भी आप खेल सकते हो। और ये अश्योर नेचुरल की जो हमारी रेंज है, ये ठीक है, नेचुरल प्रोडक्ट्स आपको मिल जाएंगे मार्केट में, लेकिन इस पे भी आप काम कर सकते हो, ये भी एक्सेप्टेबल हो जाएंगे मार्केट में, क्योंकि मैं पर्सनली यूज करता हूँ तो मेरे को तो, मैं तो फुली सेटिस्फाइड हूँ इन प्रोडक्ट से, राइट। तो ये तीन तरीके से आप अपने कस्टमर को ग्रैब कर सकते हो। आगे मैं बढ़ता हूँ, लीडरशिप क्वालिटी की मैं बात करता हूँ। ये बस अब लास्ट के पंद्रह मिनट की हमारी ट्रेनिंग रह गई है, पंद्रह से बीस मिनट की। तो छह तरीके की लीडरशिप क्वालिटीज आपको मिलेगी। आपको देखना है कि आपके अंदर कौन सी क्वालिटी है और आपकी टीम के अंदर जो लोग हैं, जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, जो काम कर रहे हैं, वो कौन से हैं और कहाँ पे उनको लेकर आना है। तो छह तरीके के जो लीडर्स मिलेंगे, पहले मिलेंगे आपको इंटरेस्टेड, दूसरे इन्फॉर्म्ड, तीसरे इन्वॉल्व, चौथे इमर्स्ड और पांचवे इन्वेस्टेड और छठे इनोवेटिव, राइट। ये सिक्स आई है। तो जो इंटरेस्टेड होता है, यानी कि उसके अंदर एक इच्छा है काम करने की, प्रोडक्ट लेने की, ट्रेनिंग में आने की, वो इंटरेस्टेड क्वालिटी है उस लीडरशिप की। दूसरा जो इन्फॉर्म्ड है, यानी कि वो जानकार लीडर है, उसको जानकारी है चीजों की, इंटरेस्टेड भी है, जानकारी भी है, लेकिन बहुत ज्यादा कुछ नहीं पता उसको। इन्वॉल्व का मतलब वो शामिल है आपके बिजनेस के अंदर, ठीक है, इच्छा भी है, जानकारी भी है, लेकिन शामिल है, लेकिन बहुत कुछ करता नहीं है। इमर्स मतलब समर्पित है, सरेंडर्ड है, मतलब करना है तो करना है। इन्वेस्टेड मतलब निवेशित, अपना टाइम भी इन्वेस्ट करता है, पैसा भी लगाता है, सब कुछ करता है। इनोवेटिव मतलब कुछ क्रिएटिविटी है उसके अंदर, एक प्रगतिशील है, रिस्पॉन्सिव है, ये खतरनाक छठवें लेवल का लीडरशिप इसके अंदर है। तो अभी हम इन छह लेवल को समझेंगे कि पहला लेवल क्या है, इंटरेस्टेड लीडर कौन है। इनको इच्छा है, इच्छा है vestige करने की, इच्छा है network marketing करने की। इनकी इच्छा बराबर रहेगी जब तक ये लोग पैसा कमाते रहेंगे, वरना इनकी इच्छा एक झटके में गायब हो सकती है, राइट। कभी उतार आता है तो ये डिमोटिवेट होता है, कभी पे आउट अच्छा आ जाता है तो ये बहुत मोटिवेटेड हो जाते हैं। ये ऐसे लीडर हैं जो इंटरेस्टेड हैं।
इन लोगों में अभी तक ये बिजनेस करने की काबिलियत और समझ नहीं आई है, ना इनके अंदर वो कैपेबिलिटी है, ना इनके अंदर वो माइंडसेट है, क्योंकि ये किताबें पढ़ते नहीं है, ट्रेनिंग में आते नहीं है। ये बस दस मिनट के लिए किसी ने जूम का लिंक भेज दिया तो दस मिनट के लिए आते हैं, उसके बाद ये गायब हो जाते हैं। इनको लगता है कि अब ये मेरे, मैंने सुनी हुई है मीटिंग या मेरे काम की नहीं है, इनको ऐसा लगता है कि मैं बहुत कुछ जान चुका हूँ। तो ऐसी इनके एटीट्यूड इस तरीके का है। निर्भरता बहुत ज़्यादा है, मतलब अपनी अपलाइन के ऊपर डिपेंडेंट हो जाते हैं कि सर आएंगे तो ही प्रेजेंटेशन होगी, तो ही डेमोन्स्ट्रेशन होंगे, तो ही मीटिंग होगी, तो ही ट्रेनिंग होगी। डाउनलाइन आएगी तो ही मैं करूंगा, डाउनलाइन मेरे को लेकर जाएगी तो ही होगा, डाउनलाइन नहीं है मेरे साथ तो ट्रेनिंग में मैं कैसे आऊँ, मैं अकेला आ नहीं सकता। तो डिपेंडेंसी अपने आप पे नहीं है, या तो अपलाइन पे या डाउनलाइन पे है। और क्या है, इनको हर चीज को दस बार समझाना पड़ता है, एक ही बार को रिपीट करना पड़ता है कई बार, तब भी, भी इनके दिमाग में जाती नहीं है ये चीजें, क्योंकि ये इंटरेस्टेड टाइप के लीडरशिप है। ये लोग बस देखने, चखने, सूंघने, कमाने, कोशिश करने के लिए आए हुए हैं, बस ट्राई करने के लिए आए हैं कि हो गया, चल गया तो चल गया, नहीं चला तो छोड़ देंगे इस बिजनेस को, क्योंकि हमें बताया था लगाना कुछ नहीं है, प्रोडक्ट खरीदने, चार लोगों को बताना है, पैसे आते हैं, सिद्धार्थ सर एक करोड़ कमाते हैं, यहाँ पे इतने कमा रहे हैं, पच्चीस साल के लोग दस दस लाख कमा रहे हैं, शायद हम भी कमा लेंगे, ठीक है तीन महीने देख लेते हैं, नहीं हुआ तो छोड़ देंगे। ये वो वाले माइंडसेट के लोग हैं। दूसरों पर इल्जाम लगाने और शिकायत करने की इनकी महारत है। कोई भी काम गलत हो गया तो इल्जाम लगाते हैं, सर इनकी वजह से हुआ, ये मेरी डाउनलाइन टाइम पे नहीं आई इसलिए मैं टाइम पे नहीं आया। कभी अपलाइन के ऊपर दोषी ठहराएंगे, कभी भी अपने आप को अपने आप को शिकायत नहीं करेंगे, दूसरों को करेंगे, दूसरों को, दूसरे की वजह से पे आउट नहीं बना, दूसरी वजह की वजह से ये इंसान ज्वाइन नहीं हुआ है क्योंकि सर आप टाइम पे नहीं आए, ये प्रोस्पेक्ट मेरा चला गया, आप टाइम पे आ जाते तो ये ज्वाइन हो जाता। ठीक है, बहाने देने में और वजह पैदा करने में ये लोग एक्सपर्ट है। बुखार हो गया हल्का सा, हाथ में लग गया, उंगली टूट गई हल्की सी, घर पे जा रहे थे, मेज में वो छोटी वाली उंगली में लग गई, तो जी आज मैं घर से बाहर नहीं निकल सकता। मम्मी ने ऊपर टंकी साफ करने के लिए भेजा है जी आज नहीं निकल सकता। पापा ने मार्केट में सब्जी लाने के लिए भेजा जी आज नहीं आ सकता। हल्की हल्की सी चीजों के पास लिए इनके पास बहाने होते हैं सौ तरीके के। कोई भी बहाना इनका छोटा नहीं होता, इनके लिए छोटे से छोटा बहाना भी बड़ा बहाना होता है, छोटे से छोटा। इनके पास ना करने की वजह बहुत है, करने की कोई वजह नहीं है। ये गलती से बिजनेस में आ गए हैं और बहुत सारे लोग गलती से ही आते हैं, इनफैक्ट मैं भी आया था, पर ये समझ नहीं पाते। ये आ तो जाते हैं पर ये टिकते नहीं, ये समझ नहीं पाते। इनका सपना बड़ा है वरना इस बिजनेस में नहीं जुड़ते। सपने बड़े हैं इनके, ऐसा ही कहते हैं, इसीलिए इस बिजनेस में आए हैं क्योंकि इन्हें सपना पूरा करना है। ये सिर्फ सच्चे और अच्छी एडवाइस चाहते हैं लोगों से, जो कि इन्हें मिलती नहीं है। ये लोग हमेशा यही देखते रहेंगे कि आप कितने पक्के हैं और अटल हैं और अपने सिद्धांतों पे कितने कायम हैं, कि ये जो आप कुछ बोलते हैं खुद आप करते हैं। ये बस ये देखते हैं, खुद ही नहीं करते, ये बस देखते हैं। और अगर आपने नहीं किया तो ये आपकी कमियां निकालेंगे, क्योंकि शिकायत करना तो इनका काम है।
उसके बाद ये लोग मौका मिलते ही आपको सुनाएंगे या तो बिजनेस छोड़ के भाग जाएंगे। तो ऐसे लोग आपको मिलेंगे बहुत अलग-अलग तरीके के, जो आपका भरोसा और उम्मीद, ऐसे लोग, ऐसे लोग अगर आपकी टीम में हैं तो आपको उनके ऊपर कोई उम्मीद लगाने की जरूरत नहीं है, भरोसा करने की जरूरत नहीं है कि ये काम करेगा आगे जाके एक दो महीने में ठीक हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा, और उसके चक्कर में आप उसी के साथ लगे पड़े हो। ठीक है, आपको ऐसे लोगों को खुद हैंडल नहीं करना, आपको ऐसे लोगों को अपने सीनियर अपलाइन से के साथ बैठाकर उनसे हैंडल करवाना है। कई बार क्या होता है कि अपलाइन डाउनलाइन बहुत अच्छे दोस्त दोस्त होते हैं, तो दोस्त बचपन से है तो आपस में दोनों की ट्यूनिंग इतनी मैच हुई है तो हल्के में लेते हैं, तो हमेशा वो जब आ जाते हैं तो हल्के में लेते हैं, तो अपलाइन को इन्वॉल्व कर लो, वहां से हो सकता है कि चीजें सॉल्व हो जाए। ठीक है, तो ये थे पहले टाइप के लीडर जो इंटरेस्टेड होते हैं। अब हम बात करते हैं दूसरे टाइप के लीडर जो इन्फॉर्म्ड है। जस्ट अ सेकेंड जी, इनको जानकारी है इस बिजनेस के बारे में, इनको मालूम है, ये वो लोग हैं, इन्फॉर्म्ड लीडर हैं, इनको जानकारी है। उसके बाद मतलब इनको इच्छा भी है और इनको जानकारी भी है, इनकी इच्छा है कमाने की, जरा सा काम करने की क्षमता है इनमें, अभी हार नहीं मानी इन्होंने भी, मगर इन लोगों में धीरज नहीं है, पेशेंस नाम की चीज नहीं है, इन्हें जल्दी करना है, एक महीने में सब कुछ करना है, इन्हें आज ही चाहिए, इन्हें ब्रॉन्ज भी अभी करना है, नहीं हुआ तो छोड़ देंगे, इन्हें इन्हें एक महीने में दस दस हजार की इनकम चाहिए। ये लोग भूल जाते हैं कि हमने इतने सालों पढ़ाई करी, वहां पे हमने एक रुपए नहीं कमाया, कुछ नहीं कमाया, लगाया ही है, और जब कमाने की बारी आती है पढ़ लिखने के बाद तो बहुत बड़ा भी नहीं कमाया, और यहाँ पे बहुत बड़ा कमाना चाहते बिना पढ़े लिखे, बिना पढ़ाई करे, बिना ट्रेनिंग लिए, पॉसिबल नहीं है जो कि। और इन्होंने अभी तक ज्यादा कुछ कमाया नहीं है, आए हैं 200, 300, 400, 500 या 1000 रुपए इन्होंने कमाए होंगे, एक्सपेक्टेशन इनकी बहुत ज्यादा है। इनकी टीम में कुछ लोग भी जुड़ चुके हैं, 2, 4, 5, 8, 10 लोग भी जुड़ चुके हैं इनकी टीम में। इनको लगता रहता है कि इनको सब कुछ मालूम है, इनको ऐसा लगता है, है नहीं, क्योंकि लगने में और होने में जमीन आसमान का फर्क है, ऐसा इन्हें लगता है। भाषण देने में, भाषण देने का काम इनको बहुत ज्यादा पसंद, बहुत आता है इन्हें, मतलब बातें बहुत करेंगे, बहुत लंबी लंबी बातें करेंगे, बड़ी बड़ी बातें करेंगे, मैं एक महीने में ये कर दूंगा, मैं सिल्वर चले जाऊंगा, मैं गोल्ड चले जाऊंगा, अब तो आप देखो इस महीने में इतने पीवी और ये वो फलाना सब कुछ, क्योंकि इन्हें बातें बहुत अच्छी लगती है, बहुत ज्यादा बातें करते हैं लोग। इनकी, इनको कोई सुनना नहीं चाहता, मगर ये सबको सुनाना चाहते हैं। इनको अटेंशन चाहिए, अटेंशन सीकर होते हैं, ऐसे लीडर होते हैं।
ये चाहते हैं कि मेरे को सुने, क्योंकि मैंने स्टेज पे चढ़ते हुए देखा किसी को, यार उसके लिए इतनी तालियां बजाई जा रही थी, वो ऐसा बोलता है, उससे अच्छा तो मैं बोल लूंगा, मैं भी बोलना शुरू कर दूंगा तो मुझे भी सुनना शुरू कर देंगे। बट क्यों? क्योंकि इनके पास कुछ उपलब्धि नहीं है, कुछ इन्होंने अभी कुछ किया नहीं है, तो इनको लोग सुनते नहीं है। इनके दावे बहुत बड़े-बड़े होते हैं, इनको बातों और उपलब्धियों का संतुलन नहीं है। बातें क्योंकि बताया बड़ी-बड़ी बातें हैं और अचीवमेंट, बातें इतनी बड़ी-बड़ी, अचीवमेंट इतनी, तो कोई संतुलन नहीं है इनकी बातों का। ये लोग हमेशा ऐसे कुछ खुद के बारे में दिखावा करना चाहते हैं जो ये है नहीं। ज्यादातर लोग इनकी बातों को शक करते हैं क्योंकि कुछ कमाया नहीं। जल्दबाजी, भाषणबाजी, दिखावा और दूसरों को गलत साबित करने की स्वभाव की वजह से ये लोग इस बिजनेस में तेजी से प्रगति नहीं कर पाते, क्योंकि जल्दबाजी है, दिखावा करना है। कभी जाएंगे होटल में, वहां पे अपनी फोटो खींचेंगे, कभी सेल्फी लेंगे, कभी घड़ी खरीद लेंगे, कभी आईफोन खरीद लेंगे, तो दिखाएंगे मैंने यहाँ से लिया नहीं है, फिर भी दिखाएंगे क्योंकि दिखाना जरूरी है। कभी बीएमडब्ल्यू के साथ में खड़े होकर वहां पे फोटो खिंचवाएंगे, ये दिखाएंगे कि मेरी है जैसे, या मैं लेने वाला हूँ, वहां अनाउंस भी कर देंगे। तो बड़ी बड़े वादे, बड़ी बड़ी बातें करना, क्योंकि ये इन्फॉर्म्ड लीडर है। जरा जरा सा काबिलियत, जरा जरा सी, जरा जरा सी काबिलियत होने की वजह से ये लोगों को जोड़ तो पाते हैं मगर टिका नहीं पाते। जोड़ लिया हल्का सा, ट्रेनिंग में आया, दो चार ट्रेनिंग अटेंड करी, देखा, इन्हें लगा कि हाँ मैं भी कर सकता हूँ, करा भी, दो चार पांच दस लोगों की टीम बनाई, लेकिन वो टीम टिकी नहीं, क्योंकि टिकाना आता नहीं था। क्योंकि इन लोगों को जोड़ना तो आता है मगर संभालना और टिकाना नहीं आता, क्योंकि ये इन्फॉर्म्ड लीडर हैं। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट स्टेप की, जिसका नाम है इन्वॉल्व्ड लीडरशिप। इन्वॉल्व्ड, शामिल होने वाली, यानी कि ये तन मन से इस बिजनेस में शामिल होने का फैसला कर चुके हैं। मतलब इनको इच्छा भी है और जानकारी भी है, इस बिजनेस में हर दिन काम करने का फैसला भी कर चुके हैं, रोज काम करेंगे। जानकारी भी है, इच्छा भी है और रोज काम भी कर रहे हैं, क्योंकि इन्वॉल्व है, शामिल है हर चीज में। ये लोग लगातार बिजनेस में, ट्रेनिंग में, मीटिंग में आते रहते हैं, इन, इसमें इन्वॉल्व रहते हैं। आ, मेरी बातों पे जाना, मेरे शब्द पे मत जाना। इनको जानकारी ये है कि ये बड़ा बिजनेस है, इसमें वक्त लगता है, ट्रेनिंग ली है, किताबें पढ़ी हैं, तो इनको सबकॉन्शियसली मालूम पड़ गया कि समय तो लगेगा, दो साल, तीन साल, चार साल लगाने के लिए तैयार है, क्योंकि इन्हें मालूम है वक्त लगता है, बड़ा बिजनेस है। लोगों को संभालना कितना ज्यादा जरूरी है, इन्हें ये एहसास है, इन्हें मालूम है ये बात कि जरूरी है लोगों को संभालना, किस तरीके से संभालना है, इसके बारे में भी इनको मालूम है, क्योंकि ये इन्वॉल्व लीडर है। ये लोग ट्रेनिंग, मीटिंग की अहमियत को अच्छी तरह समझ पाते हैं, मगर समझा नहीं पाते। समझ पाते हैं इसीलिए अटेंड करते हैं, लेकिन कमाल की बात हुई, समझा नहीं पाते अपने लोगों को। यहां पर ये चूक गए।
इनकी थोड़ी बहुत कमाई हो रही है, पाँच हजार, छह हजार, हाँ सात आठ हजार रुपए के आसपास, दस हजार से नीचे नीचे ये कमाई ही लेते हैं। मगर इनकी टीम में लोग जिम्मेदार नहीं हैं। ये तो जिम्मेदार हैं, इन्होंने तो फैसला कर लिया, लेकिन इनकी टीम में किसी ने भी ऐसा फैसला किया नहीं अभी तक, जिम्मेदारी उठाई नहीं। इनकी टीम के लोगों में हर दिन काम करने का कल्चर ही नहीं है। ये भागना चाहते हैं, दौड़ना चाहते हैं, ये उड़ना भी चाहते हैं, ये सब कुछ करना चाहते हैं, लेकिन इनकी टीम के लोग इनके जैसे नहीं है। ऐसा कल्चर पैदा किया नहीं इन्होंने। इनकी टीम में रोज नए लोग जुड़ते रहते हैं, लेकिन पुराने लोगों को भूलकर आजकल नए लोगों के पीछे पड़े रहते हैं। पुराने जुड़े थे, छोड़ दिया, यानी कि आगे दौड़ पीछे छोड़। आगे दौड़ता जा रहा हूं, नए लोगों से मिलता जा रहा हूं, नए लोगों को जोड़ता भी जा रहा हूं, लेकिन पुराने लोगों को मैं छोड़ता जा रहा हूं, पुराने लोगों को मैं भूलता जा रहा हूं। ये ऐसे इन्वॉल्व है, लेकिन स्ट्रक्चर्ड वे में नहीं, प्रॉपर तरीके से एक वो नेक्स्ट लेवल पे आएगा। इसी वजह से जरा जरा सा काम हो रहा है उनकी टीम में। ये लोग हर दिन हर मीटिंग में दिखने की वजह से लोगों को इन पर जरा जरा सा भरोसा रहता है, जरा जरा सा, ज्यादा नहीं, जरा जरा सा, क्योंकि ये हर टाइम मीटिंग में आते हैं। इनकी टीम के लोग भी आते, देखते मेरी अपलाइन आई है कि नहीं है। ये लोग समझदार होते हैं और अपने लीडर को थोड़ी बहुत बात सुनाते हैं, आ, सॉरी, अपने लीडर की थोड़ी बहुत बात सुनते हैं, सुनाते नहीं है। अच्छे लोग लीडर को बातें नहीं सुनाते। हाँ, अगर कई बार ऐसा भी होता है कि लीडर कई बार गलत चीजें कर देता है तो सुनानी भी पड़ जाती है, लेकिन समर्पित जो होते हैं वो ऐसा नहीं करते, क्योंकि उन्हें विश्वास होता है कि हमारे लीडर ने अगर बोला कि कुएं में कूद जा तो मैं कूद जाऊंगा, क्योंकि मुझे पता है उस कुएं में बहुत पैसा है या बहुत फायदा है। ये लोग समझदार तो होते हैं, अपने लीडर को थोड़ा बहुत सुनते हैं, ज्यादा नहीं। इनकी बातों पर लोगों को कुछ हद तक विश्वास होता है। ये लोग समझ चुके हैं कि गलत दावे नहीं करने चाहिए। आते हैं बहुत सारे लोग, अरे सर हमारी टीम में आ जाओ, हम आपको एक लेग देंगे बना के, एलओबी लेग बना देंगे, अरे आप आ जाओ, हम आपको ये कर देंगे, वो कर देंगे, ऐसा दे देंगे, वो, बहुत सारी चीजें गलत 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 नेगेटिव, बहुत सारे गलत वादे किए। ये लोग समझ चुके, ये लोग करते नहीं। अभी तक कुछ ही लोग इनकी बातों को मानते हैं। ये लोग कुछ हद तक अपनी जिम्मेदारियां भी निभाते हैं। इन इनकी एक ही समस्या है कि अभी तक इनकी टीम में इनके जैसे लोग पैदा नहीं हुए, यानी कि इन्वॉल्व लीडर है, इनके नीचे कोई इन्वॉल्व नहीं है, इनके नीचे या तो इन्फॉर्म्ड है या फिर इंटरेस्टेड लीडर है, ऐसे लोग हैं।
इन लोगों की हमेशा यही शिकायत रहती है कि इनके लोग जिम्मेदारियां लेते नहीं। सर टीम में एक्टिव कैसे करूँ लोगों को, शिकायत करते रहेंगे, सर टीम में ना लोग काम नहीं कर रहे, मैं ही काम कर रहा हूँ। अगर टीम के लोग काम करने लग जाए ना तो आपको पता है कितना पीवी आ जाएगा, क्योंकि जिम्मेदारियां ये चाहते हैं मेरी टीम ले। हाँ ये लेने को तैयार है, पर जैसे जैसे ये टीम के साथ इन्वॉल्व होना शुरू होंगे, टीम को लाना शुरू करेंगे, टीम से रेगुलर बेसिस पे मिलना शुरू करेंगे, तो टीम भी जिम्मेदार होनी शुरू हो जाएगी। पर ये क्या चाहते हैं कि मैं घर बैठे बैठे ऑर्डर दूं और मेरी टीम फील्ड पे निकल के काम करे। ऐसा नहीं होगा कभी भी। आपको दिखाना पड़ेगा उनके सामने, उनके साथ लगना पड़ेगा, उनके साथ जाना पड़ेगा, उनकी मीटिंग्स करनी पड़ेगी, उनके डेमोन्स्ट्रेशन करने पड़ेंगे, फॉलोअप भी उनका करना पड़ेगा, क्लोजिंग भी उनकी करनी पड़ेगी। उसके बाद उसके बाद जाकर आपकी टीम में जिम्मेदार लोग पैदा होंगे। उनकी परेशानी यही है कि लोगों को बिजनेस में सीरियस नहीं बना पा रहे। लोग सीरियस, मैं सीरियस हूँ, मेरी टीम में कोई सीरियस नहीं है, ये शिकायत है। ये है इन्वॉल्व लीडरशिप। अब हम आते हैं चौथी कैटेगरी की तरफ, इमर्स्ड। ये पूरी तरह से इस बिजनेस में अपने आप को समर्पण कर चुके हैं। यानी कि अपलाइन ने बोला कि कल दस बजे मीटिंग है, तो इसने ये नहीं पूछा सर दस बजे क्यों, नौ बजे नहीं हो सकती या आठ बजे करा लीजिए। ये क्यों तो अगर मगर फिर तो ऐसे शब्द करता ही नहीं है सामने। अपलाइन ने बोला दस बजे, तो इसने बोला ओके सर, जी सर, आपको आना है, जी सर, आपको सुबह यहां मिलना है, जी सर, आपको ये बुक पढ़नी है, जी सर, आपको ये वीडियो देखनी है, जी सर। ये है समर्पण लोग, समर्पित, सबमिशन। ये अगर मगर नहीं करते, सर ये बुक क्यों, सर ये तो बुक बहुत मोटी है, सर कोई छोटी बुक पढ़ लूं, कोई पतली बुक पढ़ लूं, सर ये तो वीडियो आधे घंटे की है, पांच मिनट की देख लूं, ऐसा कर लूं, सर कल देखूंगा, सर आज क्यों भेजी, सर परसों भेजते, सर परसों नहीं भेजी, सर ये ये अगर मगर करने वाले लीडर नहीं होते। इमर्स लीडर वो होते हैं जो समर्पित करते हैं अपने आप को। लीडर ने जो बात कह दी, पत्थर की लकीर, उस पर डाउट नहीं करना जीवन में कभी भी। हर मीटिंग और ट्रेनिंग में लगातार दिखते हैं, क्योंकि आप एक बात समझ लीजिए, इस दुनिया में हमारे माता पिता के करीब हमसे कोई होगा? भगवान, माता पिता, हम क्या, हम यूं कहते हैं कि हमारे माता पिता भी हमारे भगवान ही हैं, बिल्कुल। तो जितने हमारे पेरेंट्स हमारी केयर करते हैं, इस बात को समझ लो, ऐसे ही आपकी अपलाइन कभी भी आपका जीवन में बुरा नहीं सोच सकती। वो हमेशा आपको ये बात बताएगी जिससे आपको बेनिफिट होगा, क्योंकि आपकी अपलाइन को बहुत अच्छे से ये बात मालूम है कि अगर आपको कुछ हुआ आपको अगर हानि हुई, परेशानी हुई, आपका पे आउट कम गया, आपको नुकसान है, तो उनको भी ऑटोमेटिकली नुकसान है। तो वो कभी भी आपको जीवन में ऐसा काम नहीं कराएगी जिससे उसको नुकसान होगा, ना आपको होगा ना वो करने देगी। वो आपको हर क्षण पे, हर स्टेप पे आपको वो चीजें बताएंगी जिसकी वजह से उन्होंने अपने एक्सपीरियंस में पास्ट में कभी कुछ गलती करी होगी, तो वो आपको बताएंगे कि ये काम मत करना जिससे गलती होगी। तो आपको सारी चीजें ऐसी बताएंगे जिससे आप ही का फायदा होगा। लेकिन अगर आप करने लगे अगर मगर किंतु परंतु, तो आप समझ लेना ये बिजनेस आपके लिए नहीं है, फिर आप ये कहीं और जाके करें। मतलब इनको इच्छा भी है, जानकारी भी है और हर दिन काम करने का फैसला भी कर चुके हैं। और आजकल ये लोग vestige ही कर रहे हैं क्योंकि ये समर्पित लीडर हैं। इनको इस बिजनेस में कोई अलग नहीं कर सकता। कोई भी आ जाए, कोई भी आ जाए, कोई आ जाए कंपनी या कुछ भी आ जाए, दो तीन चार पाँच छह, कोई सी भी कंपनी आ जाए, कोई सी भी लेग वाली कंपनी आ जाए, भाई साहब फ्री वाली इन्वेस्टमेंट वाली, इनको कोई अलग नहीं कर सकता क्योंकि ये समर्पित है अपनी अपलाइन को लेकर, अपने आप को लेकर, अपनी कंपनी को लेकर, राइट। मतलब पूरी तरह से इस बिजनेस में अपने आप को समर्पित कर चुके हैं। लोगों की अच्छी बुरी बातें या आदतें इनको परेशान नहीं करती। इनकी डाउनलाइन अगर इनको परेशानी तो इनको परेशानी नहीं होती। अब ये इनको, ये बिल्कुल एकदम इनको पता है ये जीवन है इस तरीके से अपनी डाउनलाइन कई लोगों से मिल चुके हैं, तजुर्बा ले चुके हैं, तीन तीन पांच पांच साल, आठ आठ दस दस साल हो चुके हैं, मालूम है इस तरीके के लोग मिलेंगे, ऐसी आदतें हैं, ये ऐसा बोलेगा, कोई फर्क ही नहीं पड़ता। ये रिएक्ट नहीं करते, ये रिस्पॉन्ड करते हैं सिर्फ। ये लोग दिन रात मेहनत करते हैं और हर तरीके से टीम के लोगों को मोटिवेट करते हैं। इनको किसी से कोई भी शिकायत नहीं है, ना अपलाइन से, ना डाउनलाइन से, ना कंपनी से, ना प्रोडक्ट से, ना प्लान से, ना किसी से कोई शिकायत ही नहीं है। अपना करना है, क्योंकि ये कौन है? ये समर्पित लीडर है। इनकी कमाई भी अच्छी हो रही है। ये पचास हजार, साठ, सत्तर हजार, एक लाख, दो लाख, तीन लाख कमा रहे हैं। बहुत बढ़िया कमाई हो रही है इनकी। इनकी टीम में भी काफी लोग हैं जो जुड़ चुके हैं, लाखों लोगों की तादाद हो चुकी है, हजारों लोग इनके साथ जुड़ चुके हैं। लोग इनकी बात सुनते भी हैं, इनकी बात मानते भी हैं और इनका लोक व्यवहार, लोगों से बिहेवियर भी इनका बहुत अच्छा है। लोग इनको पसंद भी करते हैं। ये लोग किसी भी प्रकार का दिखावा नहीं करते। ये लोग बहुत अच्छा फॉलोअप और क्लोजिंग भी कर पाते हैं। इनकी बातों और उपलब्धियों में संतुलन है, जो ये बोलते हैं वैसा है भी, करते भी हैं। ये लोग अच्छे लीडर पैदा करते हैं अपनी टीम में। लोग इनकी बातों पर शक नहीं करते। काबिलियत और हुनर की वजह से सभी सभी को जोड़ भी पाते हैं और टिका भी पाते हैं। सक्षम होने की वजह से ये टीम में हर लीडर के तड़प को जान पाते हैं और लगातार काउंसलिंग करते रहते हैं उनके साथ। बेसिक और एडवांस ट्रेनिंग ये लेते रहते हैं और इनके अंदर पेशेंस, साहस और कॉन्फिडेंस हर क्षण इनके अंदर नजर आता है। ये कौन है ऐसे लोग?
मुनीष सर ऐसे लोग हैं और मुनीष जितनी भी अब आगे आ, जो पड़ाव बचे हैं, दो पड़ाव, ये सब हमारे अंदर, हमारे टीम में जितने भी सीनियर लीडर्स हैं और जो डेडिकेटेड लीडर्स हैं, उनके अंदर ये सारी काबिलियत है, वो सारी बातें हैं। तो अगली लाइनें, अगले पॉइंट्स, ये आपके सबके नाम, जो भी डेडिकेटेड लीडर्स हैं, ये लोग vestige बिजनेस में अपनी जिंदगी, पैसा और वक्त निवेश किए हुए हैं। हो गए इन्हें एक साल, डेढ़ साल, दो साल, तीन साल, पांच साल, पैसा भी लगाया है, जिंदगी लगाने को तैयार है, कमिटेड हैं, निवेश करना चाहते हैं, खून पसीना एक करना चाहते हैं। मतलब इनको इच्छा भी है, जानकारी भी है, रोजाना काम करना चाहते हैं, अपने आप को पूरी तरह समर्पण कर चुके हैं और लाखों रुपए वक्त निवेश कर चुके हैं। अब पीछे नहीं हटेंगे, अब तो आर या पार। इनकी जिंदगी का ज्यादातर कमाई इस बिजनेस में निवेश कर चुके हैं। कामयाब होने के सिवा इनके पास कोई दूसरा चारा नहीं है, या तो कामयाबी या फिर कामयाबी, और कोई success is the only option. It's not the option, it is the only option. ये लोग सक्षम है और आत्मनिर्भर है। इन्हें पता है जिम्मेदारियां कैसे लेनी है, अपने परिवार की, अपनी टीम की, अपनी डाउनलाइन की, किस तरीके से ये इस बारे में पूरे सक्षम है। इस बिजनेस में कामयाबी पानी की सारे गुण हुनर इनमें भरे हुए हैं। लोग इनके जैसा बनना चाहते हैं, लोग इनको देखकर सब जुड़ जाते हैं। इनके सभी गुण, यानी कि इनका जो स्वभाव है, इनका जो नेचर है, वो पॉजिटिव है। अपनी मेहनत से लोगों में उम्मीद और भरोसा जगाते हैं। लोग इनको आदर्श मानते हैं, मतलब कहते हैं मुनीष सर को पूछो, मुनीष सर से पूछो, टीम में जितने भी हमारे सीनियर लीडर्स हैं, माधव जी से पूछो, अभिषेक जी से पूछो, सोलंकी सर से पूछो, जितने भी वैशाली जी से पूछो, मनीषा जी से पूछो, ये बताएंगे आपको कैसे करना है, ये बताएंगे आपको कैसे पाना है। यानी कि आदर्श मानते हैं आपको। इनको सब सुनना चाहते हैं, मगर ये बोलते कम है। ये लोग हर वादा निभाते हैं और जल्दबाजी भाषण दिखावा करना इनको बिल्कुल पसंद नहीं। लोग इनको विश्वास करते हैं, इनको लोग बहुत जल्दी लीडर, इनकी टीम में इनके लोग बहुत जल्दी लीडर भी बनते हैं, विश्वास करते हैं। रात को अगर फोन आया और कुछ बात हुई, इतना विश्वास है कि अपने घर में अगर कुछ बात बता सकते हैं तो ऐसा मानते हैं कि ये भी अपने हैं, तो इतना विश्वास है कि उनको भी बताते हैं, अपना अपना परिवार समझते हैं। लोग इनकी बातों को जीवन की दिशा मानते हैं। लोगों को लगातार कामयाब बनाना इनके जीवन का मकसद है।
बड़ी आसानी से ये लोग नए लोगों को इस बिजनेस में जोड़ पाते हैं, टिका भी पाते हैं और लीडरशिप भी सिखा पाते हैं। ये लोग हैं इन्वेस्टेड, निवेशक, आखिरी के लीडर, इनोवेटिव लीडर, आखिरी पड़ाव छठा, ये एजुकेटेड लीडर है, शिक्षित, पढ़े लिखे एजुकेटेड, एजुकेटेड हैं, अपने प्रोडक्ट को लेकर पूरी नॉलेज रखते हैं, बिजनेस प्लान को लेकर पूरी नॉलेज, कंपनी की प्रोफाइल को लेकर, अपनी इंडस्ट्री को लेकर, हर चीज की नॉलेज अपने बिजनेस को अच्छे से समझते हैं। ये वो छठे लेवल के लीडर हैं। अपनी टीम के लीडर को लीडर बनाना और उनको काबिल बनाना इनका लक्ष्य है। मतलब इनको इच्छा भी है, जानकारी भी है, हर दिन काम करने का फैसला कर चुके हैं और लाखों रुपए वक्त निवेश कर चुके हैं, पीछे नहीं हटते। लोगों को कामयाब बनाने में ये लोग माहिर है। बड़े आसानी से ये लोगों की हालात को समझ पाते हैं, उन्हें सिखा पाते हैं। भाषण वाले सिद्धांत नहीं, मोटिवेशनल स्पीकर नहीं बनते ये, स्पीक सिर्फ बातें नहीं, ये एक्चुअल में सिद्धांतों वाली प्रैक्टिकल ट्रेनिंग में विश्वास रखते हैं जीवन में। ये लोग पूरी तरह इस बिजनेस के बारे में शिक्षित हैं। लोगों को जिम्मेदार बनाना इनको आता है। बहुत आसानी से ये लोग लीडर पैदा कर लेते हैं। साधारण लोग भी इनके नेतृत्व में आकर बहुत जल्दी जिम्मेदारी लेने लगते हैं। जैसे इनके इन्फ्लुएंस ऑफ सर्कल में आते हैं, उनके जैसा बनना शुरू कर देते हैं। हर दिन किताबें पढ़ने की आदत ये लोग डालते हैं, अपनी टीम के अंदर भी बोलते हैं। लोगों को आत्मनिर्भर बनाने की ट्रेनिंग देते हैं ये। पहचान को छोड़कर अनजान लोगों से अनजान लोगों को जोड़ना ये लगातार सिखाते हैं। इनको, इनकी वजह से लोग अपने आप को इस बिजनेस में समर्पित करते हैं। ये लोग हमेशा लोगों की अविश्वासताओं को समझ पाते हैं और ट्रेनिंग में सिखा भी पाते हैं। इनके एक दर्शन के लिए हजारों लोग आते हैं। मालूम पड़ा ये लीडर आ रहे हैं यहाँ हैदराबाद में, मुंबई में, पुणे में, तो दस दिन से प्लानिंग चलती है। सैकड़ों में, हजारों में लोग उनको ढूंढने के लिए आते हैं, मिलने के लिए आते हैं, सीखने के लिए आते हैं इनसे। ऐसे प्रेरणा बनते हैं ये, ये वो लीडर हैं। इनकी बात लोग सदियों तक भूलते नहीं, जो बताया भूले नहीं। सर मुझे मालूम है आपने आज से छह साल पहले, चार साल पहले मुझे एक बात बताई थी, मुझे वो बात याद आ गई जिसकी वजह से मैंने उस पर अमल किया और आज मैं यहाँ पे पहुंचा, क्योंकि आपने छह साल पहले मुझे एक बात बताई थी। इनकी हर एक बात को लोग बार बार दोहराते हैं और जीवन का आदर्श और दिशा मानकर चलते हैं। तो आज की ट्रेनिंग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छी लगी होगी और आप अंत तक बने रहें, टिके रहें, उसका बहुत बहुत धन्यवाद।
Munish sir over to you, कुछ कहना चाहते हैं, कुछ लोग हो तो इसमें हम।
Thank you thank you so much sir for this meeting. Sir आज आपने जो भी क्लियर किया है ये मतलब मुझे लगता है सर आपने एकदम विराट कोहली वाला बना रखा है कि मैं जितनी बार आऊंगा उतनी बार मैं आप लोगों को इम्प्रेस करके जाऊंगा। एंड सर इस बार भी आपने एक अलग लेवल का
सर मेरा मकसद किसी को इम्प्रेस करना नहीं। आ, सर मेरा मकसद किसी को
सर आपका काम इम्प्रेस करना नहीं है सर, लेकिन कुछ लोग होते हैं ना जो महफिल की जान बनकर चले जाते हैं, तो आप वो वाली पर्सनालिटी बनकर हमारी जिंदगी में आए हो सर। हर बार हम आपसे अलग कुछ सीख करके जाते हैं। आज का सेशन भी बहुत जबरदस्त सेशन था और सर बहुत कुछ सीखने को मिला। मैं हर व्यक्ति से कहना चाहता हूं जो सर ने कैटेगरीज बनाई है, आप लोगों को पता चल गया होगा कि आप किस कैटेगरी में हो। बस अब हमें अपग्रेड करना है, अब हमें बेस्ट वाली कैटेगरी में पहुंचना है, यही हमारा मकसद होना चाहिए। क्योंकि मे, मेरी अपलाइन ने जब इस तरह की मीटिंग ली थी, जब हम देख रहे होते तो हमें ए बी सी डी करके कैटेगरीज कैटेगराइज किया गया था। तो सर जब मैं मीटिंग में बैठा था, मैं अपने आप को डी कैटेगरी में देख रहा था। मैं कहा नहीं यार मुनीश कौशिक तू डी कैटेगरी के लिए तो पैदा नहीं हुआ है। लेकिन आज मैं देख रहा था तो आज मैं अपने आप को एक बेहतर कैटेगरी वाले श्रेणी में देख रहा था। तो मैं बताना चाहता हूं आपको, मैं भी थर्ड क्लास कैटेगरी से एक ठीक कैटेगरी में आया हूं। इसका मतलब आप लोग भी किसी भी कैटेगरी से अच्छी कैटेगरी में आ सकते हैं। उसके लिए सिर्फ एक विल चाहिए। और अगर कुशाल सर की मीटिंग हमें टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी, मैं आपसे वादा करता हूं लोगों से, जिस तरीके से राज मैम ने, मनीषा जी ने, अब्दुल जी ने, आनंद और भी लोग हैं सर, आनंद जी, सचिन जी, इन लोगों ने बड़ी खतरनाक रिटेलिंग की है।
जी।
मैं आप सब लोगों से कहना चाहता हूं, ऐसे ही बहुत सारे लोग अभी इस मीटिंग के अंदर मौजूद हैं और सर का साथ रहा तो जो सर ने बोला था कि एक दिन ऐसा आएगा कि पांच लोग मिलके आपकी एलओबी कर देंगे, वो दिन ज्यादा दूर नहीं कि जब पांच पांच लोग, सिर्फ पांच लोग मिलके हजार हजार पीवी लेकर के आएंगे और वो पांच हजार पीवी एलओबी सिर्फ हम पांच लोगों से अचीव करेंगे। क्योंकि शायद पिछली बार जब तीन, तीन दिसंबर को मीटिंग ले, ली जब सर ने थी तो बड़ा असंभव सा लग रहा था कि नहीं यार ये पॉसिबल नहीं है, एक आदमी हजार पीवी कर ही नहीं सकता। और जबकि मैं बोल रहा था कि मैंने भी एक बच्चे को आठ सौ पीवी करके हुए देखा है, इस बार राज मैम ने आठ सौ सेल पीवी करके दिखाया। और तो मैं आपको बता सकता हूं कि अगर एक हाउसवाइफ, एक बच्चों को देखरेख करने वाली लेडी, एक housewife plus, sorry housewife नहीं, एक मैरिड वुमेन जो अपनी बच्चों की भी देखरेख करती है और वर्किंग भी है, उसके साथ साथ अगर वो आठ सौ पीवी कर सकती है तो अपन लोग क्यों नहीं कर सकते हैं, अगर हमें प्रोडक्ट की नॉलेज हो और इतनी जबरदस्त ट्रेनिंग कुशाल सर का साथ हो तो। So thank you so very much for this meeting sir, and I hope इस मीटिंग का जिक्र हम हर दिन करेंगे, जैसे कि आप लोगों ने इस मीटिंग का, पिछली मीटिंग का जिक्र किया है, वैसे ही हर मीटिंग से हम लोग नया कुछ सीख करके जाते हैं। इसको अप्लाई करना, जैसे सर ने मीटिंग की शुरुआत में कहा था, knowledge is not power but knowledge when applied is power. Knowledge को जब आप अप्लाई करोगे तब पावर बनेगा। सो, अब हमें इंप्लीमेंट करना है और अपनी साल के पहले महीने को अपनी जिंदगी का सबसे बेस्ट महीना बनाना है, क्योंकि शुरुआत अगर अच्छी होगी तो अंत तो अच्छा होगा ही होगा। तो thank you so very much Kushal sir and wish you a very happy new year to you. Our side हम लोग नए साल पे आपको एक गिफ्ट ये देंगे कि आप प्राउडली कहते ये एक ऐसी टीम जिसने बहुत ही परफॉर्मेंस किया है। परफॉर्मेंस के लिए आप लोगों को क्लियरली बता देना चाहता हूँ, परफॉर्मेंस का पीवी से नहीं नापी जाती, परफॉर्मेंस नापी जाती है कि ये किस लेवल पे तो कितनी ग्रोथ उन्होंने की है। जैसे कि आ, राज मैम ने ग्रोथ की कि 600 पीवी से वो 6000 पीवी तक का सफर। तो मैं कहना चाहता हूं आज भले ही आप जीरो पीवी पर हो, भले ही आपने आज ज्वाइन किया है, परफॉर्मेंस आपने कितनी ग्रोथ की है उससे नापी जाएगी। तो सर मैं आपसे वादा करता हूं कि हमारी टीम सबसे अच्छी ग्रोथ तरीके से करेगी। तो मैं इन सब लोगों की तरफ से आपसे वादा करता हूं कि आपको प्राउड महसूस होगा कि आपने हम लोगों को ट्रेन किया था। So thank you so very much sir for being such a great upline for us.
अरे सर, मैं खुद इतना मतलब भाग्यशाली मानता हूँ सर, इतनी इतने प्यारे प्यारे परिवार मुझे मिले हैं सर काम करने के लिए। नए नए चेहरों से आप मिलवाते हो हर हर बार और नई नई उपलब्धियों के साथ वो लोग सामने आते हैं, तो लगता है सर जिस हिसाब से हम ग्रो कर रहे हैं तो vestige के इतिहास में जो हम रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं सर सोलह साल में, जो यूथ के अंदर जो हमने डंका बजाया हुआ है वो सर पिछले जब से दो साल से हम डेढ़ आई थिंक सर आपको तो शायद दो साल भी नहीं हुए होंगे अभी, मार्च अप्रैल में होंगे सर।
नहीं सर, अभी नहीं। हाँ सर, ट्वेंटी नाइन्थ मार्च
तो सर अभी तो दो साल भी पूरे नहीं हुए और हमने वो इतिहास खड़े कर दिए पूरे सोलह साल के अंदर जो पूरी vestige में यूथ में किसी के पास नहीं है सर।
किसी के पास नहीं।
और अगर इसी स्पीड से अब तो हमारी स्पीड और बढ़ती जा रही है और इसी तरीके से चलते रहे सर, भगवान की दया से और जिस तरीके से आप सभी का सपोर्ट रहेगा और सब कुछ, तो सर मतलब रिकॉर्ड ब्रेकिंग चीजें हमेशा बनती रहेगी और हम ही अपने रिकॉर्ड तोड़ेंगे, बहुत मजा आएगा।
Sure sir, hundred percent. Thank you sir.
और नए नए अचीवमेंट जो आज सिल्वर पे है सर, दो दो तीन तीन महीने में लोग स्टार जा रहे हैं, क्राउन जा रहे हैं, तो कितना मजा आएगा सर टीम में जब हम कह पाएंगे इतने लोग हैं जो आज लाख रुपए की इनकम पे पहुंच गए हैं, हर सेक्टर से लोग आ रहे हैं, इंजीनियर भी है, लॉयर भी है, डॉक्टर भी है, गांव से, शहर से, एजुकेटेड अनएजुकेटेड लोग सब, मतलब इतना कामयाबी तो हम कभी अपने डिसीजन पे प्राउड कर पाएंगे यार, कभी जिंदगी में हमने फैसले लेते और हमारे फैसले की वजह से हम अपनी वजह से लोगों की लाइफ भी ट्रांसफॉर्म कर पाए, तो कितनी दुआएं मिलेगी सर हमें, सोचो आने वाले समय में।
बिल्कुल sir.
बस।
Thank you so much sir and thank you everyone for being there in this session. और सर आज के सेशन को भी हम सर हंड्रेड परसेंट तरीके से मैं बताना चाहता हूँ बेस्ट यूटिलाइज करेंगे। अभी हमारे पास तीन दिन बचे हैं, तीन से चार दिन क्लोजिंग के लिए बचे हैं। मैक्सिमम लोगों ने क्लोजिंग कर दी है, लेकिन मुझे पूरा भरोसा है कि यहाँ पर कुछ लोग ऐसे बैठे हुए हैं भूखे शेर जो आने वाले चार दिनों में भी जबरदस्त रिटेलिंग करके अपना काम और ऊपर लेकर के जाएंगे। So thank you so much sir, thank you so very much.
Thank you sir, मिलता हूँ आपसे बहुत जल्दी, अगले सेशन में मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। मैं तो, मैं तो सीख ही रहा हूँ सर, आपको सिखाओ, आप मुझे सिखाओ यार, मेरे को बहुत कुछ सीखना है। <laughs> ठीक है सर, मिलते हैं, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं था आपका दोस्त कुशाल गाबा, मिलूंगा आपसे नेक्स्ट ईयर, तब तक के लिए thank you, take care, love you all, wish you well.